Hello everybody, this is तिग्रास सिंग, राजपूत, Welcome to Magnet Brains इस वीडियो लेक्चर से एक नया चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं Class 6th Geography का चाप्टर चाप्टर है Major Domains of the Earth अर्थ के जो Major Domains से उन्हें हम पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं अभी तक 6th Geography में आपने क्या सिखा देखो हमने अर्थ के basic features समझे Latitude, Longitude, Pole, Axis, इस सारी चीज़न सिखी फिर हमने देखा कि अर्थ क्या करता क्या है ठीक है कैसे rotate करता है, कैसे revolve करता है, किस से क्या होता है दिन रात ठीक है, फिर geography जब पढ़ रहा है तो हमने कुछ geographical tools समझे Map, Plan, Sketch वगरा, यह सारी चीज़े अब हम आ जाते हैं जमीन पर, जमीन पर मतलब अब हम अर्थ की जो अलग-अलग, कह सकते हैं, अर्थ के अलग-अलग जो domains है मतलब अर्थ पर क्या-क्या है, तो अर्थ पर जैसे आप देखो कि पानी है, हवा है, जमीन है फिर उसके आदमें हम ये भी देखेंगे, आगे चलके कि अर्थ पर और life form है तो life form किस-किस तरह का इंसान है, जानवर है, सारी चीज़े 6th geography में आप पढ़ने वाले हो अभी ये जो चैप्टर है आपका, ये चैप्टर क्या बोलता है, major domains of the earth ठीक है, अब major domains of the earth मतलब क्या है, कि अर्थ के अर्थ पर जैसे ऐसा होता नहीं कि आपकी school है अब आपकी school को आप classify करो को तो एक पुरानी building, एक नई building और एक जो constructory building अभी तो आपने क्या करती है, domain बता दिया, अच्छा है, तीन domain है हमारी school के तो वैसे ही क्या है, कि अर्थ पी जो पूरा अर्थ है, तो उसके classification अलाग अला कौन कौन सी चीज़े हैं तो तीन domain हैं, तीनों domain को, major domains जो हैं हम क्या करने वाले हैं, समयने वाले हैं तीनों domain से मिल की एक और अच्छा domain बनता है, वो चौथा domain भी पढ़ेंगे, क्या है, कैसे पढ़ेंगे, सारी चीज़े में इस video lecture में आपको clear करके देने वाला हूँ ये एक basic introductory video lecture है, जैसे आपको पता है, हम chapter start करते हैं तो starting video lecture जो होता है, वो एक introductory video lecture होता है, जिसमें मैं आपको introduction देता हूँ कि हाँ chapter में है क्या क्या चीज़े, chapter की theme क्या होने वाली है, chapter में हम क्या क्या पढ़ेंगे, वो मैं आपको बताता हूँ और वही चीज़ इस video lecture में भी बताऊंगा, देखिए, तो अर्थ, ठीक, अब ये क्या हो गया, अर्थ जो है हमारा प्यारा, ठीक है तो अर्थ क्या है, अर्थ is the only planet that supports the life, प्लानेट और भी है, मास भी है, जुपिटर भी है, सेटन भी है, तरह तरह के प्लानेट है अर्थ ही एक मातर ऐसा planet है, जो क्या करता है, life support करता है, life support करता है, जहां पर जीवन है, जीवन क्यों है, क्यों कि यहां पर जमीन है, यहां पर पानी, यहां पर हवा है, जीने के लिए क्या चाहिए आपको, यह सारी चीज़े चाहिए न, तो जीने के लिए आपको जमीन च ही है मतलब हम हैं आप हैं हम जी पाय रहे हमारे हमने क्या देखा आजू बाजू बहुत सारे जानवार होते हैं छोटी जी मक्खी से लगा के बड़ा साहती तक सारा सब कुछ जिन्दा रहता है अर्थ पे ठीक है तो दी सर्फेस ऑफ दी अर्थ ठीक है थ्री मेन कंपोनेंट् आपल आउर्ट जी तीन इन्सान नहीं है यह तो आपक्ष होता है जैसे आप जमीन पे भी खड़े हो सकते हो जमीन पे खड़े हो के बाजू में तालाब भी हो सकता है, पानी भी ऐसे निहार सकते हो, और हवा है उसे इनहेल कर रहे हो, कर रहे हो, अब तीनो जो जो जोन्स है, तीनो जोन्स क्या हो रहे हैं, आपस में मिल रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं, आप जमीन पर खड़े हो, पानी को सहला रहे हैं, औ को इंटेक कर रहे हो oxygen कर रहे हो तो आप तीनों जोन को एक साथ क्या करता हो फील कर सकते हो इंटराइट करते हैं वो एक दूसरे के पर ओवरलाप करते हैं और यह तीनों जैसे अब आगे दिखाते हो चलो देखो lithosphere क्या होता है तो पहला जो domain है ठीक है पहला जो sphere है वो क्या है lithosphere तो solid proportion of land part तो lithosphere मतलब litho मतलब क्या होता है land तो जहां-जहां जमीन है वो lithosphere का part हो गया ठीक है फिर आता है जैसे atmosphere तो क्या है the gaseous layer that surrounds the earth अर्थ के आजू-बाजू हवा है ठीक है gas है और यह gaseous layer जो है तो gaseous layer क्या बनाती है वो बनाती है atmosphere तो gaseous layer बनाती है atmosphere यह हो गया hydrosphere hydrosphere क्या होता है तो part covering the water वो हिस्सा जमीन का जो क्या करता है water को cover कर रहा है ठीक है मतलब अर्थ का वो हिस्सा कहना ज्यादा सही रहेगा अर्थ का वो हिस्सा जो क्या कर रहा है पानी से ढखा हुआ है वो हाइड्रोस्फेर होता है तो यह तीनों स्फेर मिल गए लिथोस्फेर, एट्मॉस्फेर, हाइड्रोस्फेर, देखो बहुत अच्छे से समझ ना क्यूं क्यूंकि आप 7th में भी यही चीज पढ़ोगे 8th में भी पढ़ोगे 9th में 10th में भी यह हाइड्रोस्फेर एर वाला पार्ट और हाइड्रोस्फेर पानी वाला पार्ट ठीक है यह तीनों पार्ट जो है तो तीनों पार्ट मिलते जहां पर वो बायोस्फेर कहलाता है and the magic happens here ठीक है, यहाँ पे जादू होता है मतलब यहाँ पे life exist कर सकती है ठीक है, the narrow zone where we find land, water, air is known as biosphere, जैसे मैं आपको समझाता हूँ इधर देखो, यहाँ पे और बहतर होगा ओके, नहीं है, चलो बना देते हैं यह देखो, यह क्या हो गया, पूरा जमीन का हिस्सा हो गया ठीक है, अब जमीन के पास में जैसे क्या है, नदी निकल के जा रही है, clear है अब यह नदी निकल के जा रही है, अब आप एक चीज़ और observe करो, कि यहाँ पे क्या देखने को इसी लिए इसे कहा जाता है, the magic happens here, ठीक है, यहाँ पे जादू हो रहा है एक तरह से, क्योंकि यहाँ पे life, मतलब जो situation बन रही ही तो, वो situation क्या है ideal है for the survival of human beings, human beings को अगर survive करना है तो biosphere का होना बहुत जादा जरूर है, आगया समझ में major domains of the earth तो हमने देख लिए major domains of the earth में तीन domain जो होते है जो theme बताई है ना इसी चीज को हम in detail पढ़ेंगे पूरे chapter में बस तो क्या क्या topic से हम lithosphere को समझेंगे, lithosphere में continents continents क्या होते है, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है यह lithosphere पढ़ेंगे, lithosphere में continents को समझेंगे हम clear, कौन-कौन से continent है world में तो यह factual details हो जाएगी सारी, मज़ेदार फिर हम देखेंगे hydrosphere, hydrosphere क्या होता है, पानी वाला zone तो हम oceans पढ़ेंगे, कि oceans कौन-कौन से है clear, फिर हम atmosphere पढ़ेंगे, तो atmosphere in general में आपको समझाऊंगा कि atmosphere में क्या-क्या है, कौन-कौन से चीज है, कैसे काम करती है तो lithosphere, hydrosphere, atmosphere, तीनो जोन पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे biosphere, फिर हम biosphere पढ़ेंगे, तो biosphere क्या है the domain of life, जहांपे life possible है, तो biosphere के बारे में मैं कुछ आपको बताऊंगा, और ultimately जब हमारा पूरा chapter complete हो जाएगा, तो हम NCRT solutions, जो NCRT questions है न, उन questions के answers को discuss करने वाले है, मदा आएगा, ठीक है so this is all about the introduction, ठीक है, यह introduction था, यह introductory video lecture जो होता है इसमें हम आपको यही चीज़ बताते है, theme और हम क्या-क्या पढ़ने वाले है आई चीज़े समझ में, आई तो बताना जरूर, ठीक है, अब क्या है एक important चीज़ मेरी सुनते जाओ, अभी आप कहाँ पर हो, अभी आप यहाँ पर हो, 6th class में ठीक है, आप से 2 साल छोटे वाले जो आपके juniors है, उन्हें भी बताना ठीक है, और फिर आप से उपर जितने वी बच्छे स्कूल में पढ़ रहा है, उन्हें बताना आप तो magnet brains पे class 4th से 12 तक, सारे subjects, सिर्फ social नहीं, science भी है, maths भी है, English भी है, Hindi भी है और जो भी हमसे possible होगा, हम सब करेंगे आपके लिए, clear है, आपको क्या करना है, और हाँ, हम करेंगे, कैसे करेंगे, तो ये video lectures जो है ताकि आप क्या कर सको, आराम से, बिना किसी चिंता के अपना syllabus complete कर सको, पढ़ाई को मजे से complete कर सको, ठीक है, आपको क्या करना होगा, आपको यही करना है, कि आपको inform करना है, कि इस family में जुड़ जाएं और लोग, ठीक है, आपके juniors और आपके seniors, आया समझ में यहाँ तक, यह साही चीज़ ने मुझे आपको बताना थी, I hope you enjoyed the video lecture, next video lecture में next topic पढ़ेंगे, हम chapter आगे start करेंगे, till then stay connected, keep learning, thank you, thank you very much. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे लिथोस्फियर के बारे में, यही topic है आपका, ठीक है, तो हमारा जो chapter हमने start किया, पिछली वीडियो में मैंने आपको एक basic introduction बताया था, class 6, the geography का chapter, chapter है major domains of the earth, तो इस chapter की मैंने आपको theme बता ठीक है, अब जो पहला domain है, वो कौन सा है, लिथोस्फियर का है, अब लिथोस्फियर वाला जो domain है तो उसमें हम देखेंगे कि land part जो है, land part लिथोस्फियर में आता है, अब पूरे land part को समझने की कोशिश करेंगे, लिथोस्फियर से जुड़े और concepts देखेंगे कि क्या-क् ठीक है, देखो, तो, it comprises the rocks of earth's crust and the thin layer of soil that contain nutrient elements which sustain organisms, समझा देता हूँ, सिंपल कर देता हूँ, आप बोलोगे कि सर, यही तो समझ नहीं आता है बुक में, देखो मैं समझाता हूँ, क्या है, it comprises of rocks of the earth's crust, earth's crust क्या होता है, तो जैसे पूरा earth है, अब earth की जो उपर वाली परत ह है, तीक है, उपर वाली जो मिट्टी है न, इसे earth's crust कहा जाता है, आप 7th class में जाओगे geography में, तो और पढ़ोगे चीजें कि crust होती है, mental होता है, core होता है, सब कुछ होता है, इसे layers है earth की भी, ठीक है, यह जो earth है इसकी पूरी की पूरी क्या है, layers होती है, अलग-अलग, तो अभी आप crust मतलब कहा है, जो top soil होती है, ऐसे समझ लो, जो top soil होती ही, वो होती है, crust ठीक है, तो lithosphere में क्या आएगा, lithosphere में crust वाला पार्ट आता है, ठीक है, and thin layers of soil that contain nutrient elements, देखो, lithosphere में वैसे तो सब आएगा, लेकिन अभी हम देखते हैं, lithosphere में क्या है, crust वाला पार्ट जिस क्रॉप्स होगे, क्रॉप्स खाओगे, तब आप जिन्दा रह पाओगे, तो वो जो soil में nutrient हैं, तो क्या करते है, nutrient elements with sustain organisms, ठीक है, तो organisms indirectly, जैसे human beings क्या है, crops grow करके sustain करते हैं, जूसरे जो ऐसे भी कुछ bacteria वगेरा हैं, जो क्या करते हैं, soil के अंदर रहते हैं, तो soil से nutrients ले ले प्लांट को क्या करते हैं, अप लकडी के अंदर घड़ा तो वह बढ़ा हो जाएंगे, लेकिन नहीं, वो soil में ही क्यों grow करते हैं, सोचाएं कभी, क्यों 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 क्या लेते हैं, soil से nutrients लेने के बाद ग्रो करते हैं, और हम उन plants से food लेते हैं, और हम भी तब ग्रो क करते हैं आया ना समझ में तो इस सेंस में बहुत जरूरी है समझ ना दे को एक लाइन लिखी लिकिन वो लाइन के अंदर का मैसेज समझ जाओ कि तम मज़ा आएगा पड़ने में ठीक है तो आप जिसे अउन बेट गजो कंटें नूटेन अलेमेंट्स और वो नूटेन अलेमेंट्स हैं तो वो क्या करते हैं विस सस्टेन और्गनिजम्स विस सपोर्ट दी लाइफ हैẹए तू में डिवेजन्स ओफ दींगी अर्थ शर्फेस आर अब जीसे सर्फेस्ट जो मिट्टी जो यह वह आगे लिधास्टैर में लेफिया तो अर्थ के जो 2 में सफेयर से हैं और ओशेयन बेसिन तो क्वान्टिनेंस यह दो में जोने इन्हें हम पढ़ने वाले हैं तो यहां पर क्या देखा रहा है कि is the landmass lithosphere of the world connected ये चीज़ समझो मैंने आपको यहापे दो चीज़ बताई continent तो आपको समझ में आ जाएगा भी थोड़ी दिर में अगला क्या बताई है? ocean basins बताई है अब ये ocean basins क्या होता है? देखो तो ऐसे समझो ठीक है? ये जो है हमारा पूरा अर्थ है अब ये पूरा अर्थ है तो आप देखते हो कि ये तो जमीन उपर अलग दिख रहे है ये North America है, ये South America है ठीक है? ये Africa है, ये Europe है ये Asia है, ये Australia है ये तो जमीन है ठीक है? इस पर क्या देखते हैं? इस पर घर बनाए है, लोगों ने खेती करते हैं ये लोगों ने बिल्डिंग बनाए, ओफिस बनाए ठीक है, दूसरा ये समुद्र है तो अब हमने आपको ये बता चुके हैं कि लिथोस्फेर में क्या आता है? लिथोस्फेर में लैंड पार्ट आता है लेकिन जमीन क्या सिर्फ ये जो उपर दिख रही ही है ले वीडियो में बढ़ाता है कि ये दोनों जोन क्या करते हैं? इंटरैक्ट करते हैं, तीनों आपस में इंटरैक्ट करते हैं, ओवरलैप करते हैं एक दूसरे को एक तो कॉंटिनेंट हो गया, जो उपर अलग लैंड दिख रहा है, दूसरा ओशियन बेसिन मतलब कि ये पानी के नीचे भी तो जमीन है, तो पानी के नीचे जो जमीन है उसे हम ओशियन बेसिन के नाम से जानते हैं, उस कैटेगरी में हम क्या करते हैं, क्लासिफाय, तो ज जमीन है, और एक ये उपर जो दिख रही उसे कॉंटिनेंट कहेंगे, ठीके, तो इस तरह से क्या होती है, दो पाट में क्लासिफाय कर देते हैं, किसे कॉंटिनेंट को, अर्थ सर्फिस को, क्लियर है, अब देखो क्या है, इस दी लेंड मास लिथोस्वेर ऑफ दी वर्ड क अब ये एशिया कॉंटिनेंट है, अब आप देखो के तो ऊपर से देखो के तो आपको ये अलग देखे गाई, ये अलग देखे गाई, और बीच में क्या देखे गाई, पानी देखे गए पूरा, लेकिन सवाल क्या था अभी, दोगो, तो सवाल यहां पे सिम्पल सा ये कि is the landmass, lithosphere of the world connected, क्या landmass connected है, जुड़ा हुआ है तो हम क्या बोलेंगे, हाँ बही है, जुड़ा हुआ है, क्यों, क्योंकि आप नीचे से अगर देखो के तो नीचे से जुड़ा है, ना, नीचे से जुड़ा हुआ है, तो लेंड मास इस तरह से क्या है, नीचे से जुड़ लेकिन वो पूरा वल्ड का पूरा लेंड माज आफस में नीचे से जुड़ा हुआ है होता है यहां पर डिप्रेशन बन गए गड़े बन गए तो आप क्या होता है पानी डालोगे जैसा होता है कि रोड पर चलते हो तो आपको दो पॉइंट दिखेंगे यह भी रोड यह भी तो दो कॉंटिनेंट के बीच में जो डिप्रेशन एग जो से लो लेंड बनाए ठीक है खाली जागा वहां पर पानी बढ़ गया है तो वह उस संस में किया है कि वर्ड में जो लेंड है नीचे की तरफ वह तो आपसमें जड़ा हुआ है तो आपको यह सवाल आपको क्लियर होना चाहिए कि इस दी लेंड मास लिथोस्फेर ऑफ दी वर्ड कनेक्टेट तो यह एक बिग यह यहां पर लेंड मास कनेक्टेट बास बीच में जो डिपरेशन से तो उनमें पानी भर गया और वो ओशियन बन गए क्लियर कंसेट आफ सी लेवल और इसी को सी लेवल कहा जाता है यह चीज भी समझ लो हां यह इंपोर्टेंट कंसेट देख आप बोलोगे कि सर बुक में तो है नहीं कुछ कहके पड़ा रहे हो लेकिन यह कंसेट जानना जरूरी है तब ही तो मज़ा आएगा जियोगरफी में यही पता यहां से लोगों के अंदर इंट्रेस्ट और डिसिंट्रस्ट यह दोनों चीज़ें डवलप होने लगती है सिक्स्थ क्लास है अगर अभी से आपने जियोगरफी के बेसिक समझ लिए तो आपको जियोगरफी पढ़ने बहुत मज़ा आएगा और अगर आप अभी दिख रहा है ठीक यह क्यों बिमार हो गया चलता क्यों यह सीदा ठीक है आप यहां खड़े हो यहां खड़े हो जमीन पे दोनों लेकिन यह जमीन नीचे से भी जुड़ी होई होती है तो इस सेंस पर हमने देखा कि यहां भी लैंड सर्फेस ऑफ दी वर्ल्ड इस कनेक्टे यह डाउट क्लियर हो गया अब देखो आपने अधिकतर सुना होगा ऐसा क्या सुना होगा कि माउंट एवरेस सी लेवल से 8000 मीटर ऊपर है ठीक है तो 8000 मीटर कैसे नापा आपने तो हम क्या देखते हैं कि यह जो एरिया है सी लेवल जो है पानी का जो लेवल है यह सी का जहां तक एक क्या सकते हो फ्रेंट हो देखां कैसे एक इकवल हो दो सम्जबढ़ के लिए कि मान लो एक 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 मोन लेतें कि अगर आपने लट अपके घर में सारा समान है encompass.्जा अब नल का पानी जो है भेहते जारा उलग है गरमे पानी भरने लंगे आपके यह वह जाम में क्या सामान में आपने क्या रखा तो एक टेडी बियर गिरा हुआ है ठीक है फिर आपके धर में क्या है कि एक बड़ा टेबल है फिर आपके धर में क्या है फिर आपके धर में जैसे देखें तो एक बहुत बड़ी चेयर है टेबल से भी बड़ी चेयर है तो अब जब आप लगा, पहले पानी भरेगा, फिर धीरे क्या होगा, जिसके हाइट कम होगी, तो टेडी भीर बिचार रही दूप गया, बड़ा बुरा लगी दूप गया, अब क्या होगा पानी ऊपर बढ़ते जागा, तो यह टेबल भी डूप जाएगा, तो सेंस में क्या है, अब आप दे अब इसके बाद में अगर आप देखोगे तो आप बोलते हो कि यह surface जो है, land surface, यह 0 meter से 10 meter उपर से, दिखें, तो यह 10 meter हो गया, विसी हिमालयाद 8000 meter हो, तो हिमालयाद बहुत उपर हो गया, ऐसे क्या होता है, sea level का concept काम करता है, कि आप sea level को 0 meter मानके चलते हो, फिर वहाँ से आप जो भी जमीन होती हो, जैसे यह क्या है, यह 0 से ऊपर हो घ्यान रखना हो, ठीग है, अब आ घ्यान रखना हो, इचान में, माँंट एवरेस बोल रहें तो मांट एवरेस्ट क्या है वर्ड का हाय एस्ट मांटन पीख है वह कितना है तो सी लेवल से 8,848 मीटर से उपर है सोच लो अब कभी यह क्या होता है कि कभी यहां तक तो पानी कभी पाँची निपाएं गए दुनिया पाट है अब यह जो रिवर ऑशियन बैड है यह भी जमीन का पाट है तो लिटोस्फियर यह भी ठीक है तो अब एक इंट्रस्टिंग फैक्ट और बताता हूं मैं आपको क्या दी ग्रेटेस्ट डप्ट ऑफ 11,022 मीटर्स ठीक है इस रिकॉर्डेट मर्याना ट्रेंच इन पै अब जैसे समुद्र में भी जमीन तो है नीचे तो जो सबसे नीचे समुद्र में जमीन है वो कितनी है पता है 11,000 मीटर्स मतलब 11,022 मीटर्स याने कि आप हिमालिया जो है तो क्या कर सकते हो आप इस हिमालिया को सीधा का सीधा उठा के यह जो ग्रेटेस्ट डप्ट है उस तरह से क्या होता है कि अगर हम बात करें कि सीज OSI में कहां सबसे गहरा पॉइंट है तो cog current कि यह से पूल में देखते हैं तो उस साइट पर सब से डैस मीटर तक है तो 10 शुर्ट तक फूरे दूब जाओं गया तो Living में क्या है कि जो मर्याना ट्रेंच है Pacific Ocean में इतनी घहरी है कि आप यह जो पूरा का पूरा हिमाले है देखो इसको यह इनिमेटेड बताया तो हिमाले को ऐसे डुबा सकते हो आप इतना घहरा यह ओशन में पॉइंट है डीपेस्ट पॉइंट है वर्ड का आगे ना समझ में यह इंट्रस्टिंग चीज़े थी जो मैंने आपको इस वीडियो लेक्चर में बताईए आपको चीज़ें समझ में आई है लिथास्फेर क्लियर हो गया है अब लिथास्फेर में इसे कॉंटिनें तक सभी चैप्टर सभी चैपटर के सब टॉपिक्स सब टॉपिक्स के साथ साथ में क्या है सब कुछ जो है एक वीडियो लेक्टर की फॉर्मेट में free of cost available है तो आपको क्या करना आपको कुछ नहीं करना आपको पढ़ना है घर बैटके आराम से अपनी तयारी करना है syllabus complete करन और अपने फ्रेंट्स जूनियर्स और सीनियर्स को भी बताना है नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मिलते हैं तिल देन स्टे गनेक्टेट कीप लर्निंग थैंक यू थैंक यू बेरी मच हलो अब्रीबडी इस दिग्रास सिंग राश्पूत वेलकम टू मैगने वाले हैं इस अर्थ पे 50 सारे जो पूरी जमीन फो प matrix वी जमीन के उपर ही क्या कैंटीट भी है जमीन की उपर्वी जमीन क्या मॉंटेंज क्या है यह प्लाट्व क्या है जह सभकी आगे पड़ोगे बाकि मुझे पताएं क्या थोड़ा समझ में आत bargain में नहीं तो प्लाड़ से उपर है और sea level से उपर उठा हुआ है, फिर उपर आके table top हो जाता है, एकदम plane होता है, और फिर sea level के पास में मिल जाता है, इस तरह से, तो यह plateau होते हैं, ठीक है, planes तो आपको पता है, यह plane मतलब जो plane area रहते हैं, एकदम ऐसे, sea level के बराबर जो areas रहते हैं, तो इस तरह से क्या है, कि continents हो है, तो continent, land, पार्ट है, उस पर यह सारे features होते हैं, तो आप आगे पढ़ोगे ही पढ़ोगे, हम यह पढ़ने वाले हैं, कि लिथास्फियर में continent होते हैं, अब आप अगर सोच रहो continent क्या, तो मैं बताता हूं continent क्या, ठीक है, continents, landmass separated by water bodies, अभी भी डाउट है, ठीक है, कैस अगर पानी ना था, तो आप पैदल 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 यहां चले जाते हैं, लेकिन अब पानी है, तो यह जो depression में पानी आया है, तो इस कारण से South America और Africa दोनों अलग अलग है, तो यह landmass दोनों, ठीक है, landmass separated by water bodies, तो बीच में water bodies आ गई है, ठीक है, तो उस कारण से क्या हो गया, यह जो separated landmass है, तो यह अलग अलग continent कहलाने लग है, जैसे कि यह पूरा अलग है Africa, ठीक है, यह पूरा अलग है South America, यह पूर यहां पर Europe, ठीक है, यह Europe एशिया से जड़ा हुआ है, लेकिन इसमें बीच में कुछ आता है, अभी बता हूँ आगे, ठीक है, और यह है Asia, ठीक, अब position देख लो एक बार ज़रा, तो यह North America, यह South America, यह Africa, यह Europe, यह Asia, यह Australia, आगे और बता दूँगा, चलो, तो यह clear होगे आपको, I hope मैंने बता दिये कि continent क्या चीज़ है, continent is the part of landmass which is separated by water bodies, there are seven major continents, ठीक है, there are seven major continents, तो कौन कौन से, Asia, Europe, Africa, North America, South America, Australia, और Antarctica, यह seven major continents है, जो हमने आपको बता है, fine, आगे देखो क्या है, next, तो यह seven major continents, बड़ी फ्रेम पर देख हो जा रहा, बड़ी पिच्छा अच्छ हैं, और यह पूरा water bodies है, water bodies भी पढ़ेंगे हम आगे, जब lithosphere के बाद में हम क्या पढ़ेंगे, hydrosphere पढ़ेंगे ना, तो hydrosphere में मैं आपको water bodies के बारे में भी समझाओंगा, क्या है, क्या है, सारी चीज़ है, चिंता मत करो, अब देखो, अब जो continents है, तो सारे continents को भी समझ वल्ड के दूसरे continent, देखो, यह छोटू सा Australia, ठीक है, यह देखो, Europe भी छोटा है, North America भी Asia से छोटा है, South America भी Africa जो है टक्कर का है, लेकिन छोटा है, ठीक है, तो यह क्या है, Asia is the largest continent in the world, सबसे बड़ा, be proud of having your country in the largest continent of the world, ठीक है, हमारी country जो इंडिया, तो हम largest continent में है, clear है, म अब देखो, क्या है, Asia is the largest continent, it covers about one third of the total land area of the earth, ठीक है, तो पूरा अर्थ है, पूरे अर्थ का one third तो Asia में है, जितनी भी जमीन ऊपर दिख रही है, जो ओशियन बैड नहीं, जो continent वाली लेंड मास है, तो उसका one third का है, उसका one third Asia में है, clear, अब क्या है, the tropic of cancer passes through the continent, ठीक है, अब tropic of cancer, tropic of capricorn, इस सब हम आगे पढ़के आए है, ठीक है, यह अर्थ है, तो अर्थ का, यह क्या हो गया, यह 0 degree है अगर, तो 23 degree उपर north, 23 degree नीचे south, तो एक होता है tropic of cancer, और दूसरा होता है tropic of capricorn, तो यह दोनों होते है, अब tropic of cancer जो है, तो वो Asia में आता है, यह होता हुए जाता है, clear, आगे क्या है, आगे देखो, Asia is separated from Europe by the Ural mountains on the west, यह चीज, अब देखो, यह जो है न, इसके इधर यहाँ पर Europe है पूरा, कैसा, चलो में दिखाता हूँ, तो यह देखो, यह blue color में आपको Europe दिख रहा है, अब Europe और Asia में आप border कैसे बना होगे, तो यहा तो फिर समुधर आगया, तो एक जो mountain range है, जो रश्या और Europe के बीच में mountain range है, ठीक है, तो वो mountain range कौन सी ही, Ural mountain, clear, तो उस sense में कहा गया है, Asia is separated from Europe by Ural mountain on the west, तो western side में यहाँ पर यह Ural mountains है, और Ural mountains ने separate किया है, Asian continent को European continent से, clear, आगे क्या है, the combined landmass of Europe and Asia is called the Eurasia, अब क्या होता ह है, कि यह जो वाला पूरा पार्ट है, मतलब यहाँ पर जैसे Europe आ गया, Europe और Russia, यह जो Europe और Asia, दोनों जो कहना कहलो, तो Europe और Asia का जो पार्ट है, क्योंकि यहाँ पर बड़ी country रश्य है यह ना, तो इसलिए रश्या भी होल सकते हैं, तो Europe और Asia का जो combined part है, उसे हम कहते है, Euras ठीक है, Eurasia, ध्यान रखना है, कुछ-कुछ लोग बोलते है, Eurasia भी एक continent है, तो ऐसा नहीं है, यह चीज है, clear हो गया ना, यह तो यह continent हमने पढ़ लिया, Asia, चलो बढ़ी है, ताली बजा दो इसी बात पर, second continent क्या हमारे पास, Europe, तो Europe is much smaller than Asia, तो अब यह क्या होता है, यह पूरा जो है, Europe है, यहाँ पर Eurasia माउंटेन है, बताया था मैने अभी, ठीक है, तो Asia से ही लगा हुआ, लेकिन छोटा बहुत है, जरा वल्ड मैप पे देखो आप इसे, तो यह Asia के कंपरिजन में तो बच्चा है, तो यह क्या है, Europe एक छोटा continent है, clear, आगे क्या चीज है, त इसे, इक इस चांटेनेंट है, इसके तीन तरफ पानी है, तीन तरफ इसपर इधर भी पानी है, यह Mediterranean Sea इधर भी पानी है और इधर भी पानी है उपर आठीक सर्कल आज़ा आठीक आगा आगे पढ़ेए चैप्टर में तीनों तरफ क्या है समुद्र है तीनों तरफ समुद्र है तो हम क्या कहे रहे हैं इसे डीन तरफ इस वाउंड वाटर बाडी जोन थ्री साइथ् तीन तरफ जूट बोल रहा है चलो cross check कर लेते हम जरा तो क्या है यह बोल रहे है एशिया के भाद में अफ्रीका सेकंड लार्जस्ट कॉन्टिननेंट eq लग घ्राक इन दोनों से उससे और इससे इससे था बड़ा है ठीके तो सेकंड लार्जस्ट कॉन्टिनेंट्न देखते हैं अफ्रिका अब क्या है अफ्रिका में और फीचर्स देखते हैं अगर हम तो इक्वेटर जिरो डिग्री लाइटिट्यूट ट्रंस अल्मोस्ट तूदी मिडिल आफ दी कंटिनेंट अजी यह इंपोर्डेंट चीज़ है क्या होता है कि जिरो डिग्री है तो इस सघ्रयल स सब्सक्राइब क्यों लाइटिटे जी यहां अफ्रिका अफ्रीका तो बड़ा लकी हो गया यह गाँटिनेट चांव ë से उपास होते तीमों इंपोर्टैन पा तो यह चीज है तो यह चीज है आगे देखो क्या है और अब अगर आगे लेखे हम तो यूविल नोटेस डैटी वर्ल्स लांगेस्ट रिवर्ल थी नाइल फ्लोस थूज तू अब अफ्रीका में एक इंटरस्टिंग बताता हूं वल्ल्ड की जो लॉंगेस्ट रिवर्पैल क क्लियर कर देता हूं यहां पर क्यों कि आगे आएगा तो फिर चले लांगेस्ट मतलब क्या है कि यहां से यहां तक ही गई हो लेकिन इतनी बड़ी रिवर है इतनी बड़ी रिवर है इसमें पानी बहुत सारा लेके चल रही है मतलब वॉल्यूम ऑफ वाटर अगर देखे तो सभगाइब हो नीचे तक बहुत लंबे तक जाती है तो क्या होता है कि लौगेस्स reaching 1955 है इफ सोच रहे होगी लार्जेस्ट कि तो बताता हूं आगा चलो ठीक है यह रहा है यहां नौर्थ on the map देखना तो ऑफ दो नर्र अमेरिकश ये नउर्थ अमेरिका और सोच्ज़गत यह रहा है यहां पर North America अब North America जो है तो North America is the third largest continent in the world First Asia, Second Africa और third कौन सा है North America अब North America पर इंटरेस्टिंग चीज़ पता हूँ country जादा नहीं है देखो कितनी है तो यह USA, यह USA का इलास्का, USA का पार्ट है क्या कह सकते हैं कि ocean area है ठीक है मतलब coastal line है देखो USA का भी coastal line है ठीक है Mexico का भी coastal line है, Canada का भी coastal line है, Greenland का भी coastal line है तो यह ऐसा continent है पूरा का पूरा North America यह चीज़ ध्यान रखना हां हम America सुनते से क्या लगता है country है तो America country यह वाला United States of America यह USA है यह पार्ट है continent का और पूरे के पूरे continent को क्या कहा जाता है North America अच्छा नॉर्थ क्यूं कहा जाता है यह भी समझ लो of land called the Istomus of Panama Istomus of Panama यह चीज़ समझो जरा क्या है तीक, Istomus of it is linked to South America by very narrow strip of land called the Istomus of Panama यह यहां पर क्या होता है Panama Canal है तो ships निकल जाती है मतलब चलो इस पर समझा तो इस पर जादर बहतर तरीके समझ में आएगा देखो क्या होता है कि यह जो एरिया देख रहे हो आप तो यह ग्रीन कर्दा को पतला पतला होते हो आ गया और South America से फिर connect हो रहा है तो यहां से यह यह connected था और स्थमस यहीं से निकल क्या है स्थमस क्या होता है तो narrow landmass which connects to major landmass तो बड़े-बड़े landmass को एक पतली सी स्ट्रिप ने एक narrow landmass में अगर connect किया है तो वो क्या कहलाता है वो कहलाता है इस्थमस ठीक है यह इस्थमस था चलो आगे देखो क्या है ओके यह इस्थमस वगर आ गए हमारे पास में तो यह यहां पर इस्थमस है clear और straight भी एक चीज़ होती तो वो भी समझ लो अब जैसे क्या होता है यहां पे तो आप देख रहे हैं इस्थमस क्या होता है a narrow strip यह आ लेंड मास है जैसे आप इंडिया देखोगे और यह श्रीलंका देखोगे इन दोनों को अलग कर रहा है कोई water body ठीक है तो a straight is a narrow passage of water connecting to large water bodies like sea and oceans तो दो लेंड मास को अलग करने वाला और दो water bodies जैसे आप देखोगे इधर Arabian Sea इधर Bay of Bengal इन दोनों को बीच में से एक पतली सी strip ने जोड के रखा है एक पतली सी strip क्या है passage of water ने जोड के रखा है उसे straight कहा जाता है ठीक है उसे क्या कहा जाता है continent को क्या बोल रहे है it lies completely in northern and western hemisphere अब देखोगे तो पूरे के पूरे अर्थ में क्या हो रहा है पूरे के पूरे अर्थ में आपको यह देखने को मिलेगा कि यह वाला जो पार्ट है ठीक है यह वाला जो पार्ट है तो यह नौर्थ में है ठीक है यहां से अगर आप 0 degree equator देख और उसी के साहस चाहिए कि यह वाला जो पार्ट है यहाँ से हमने time का देखा था कुछ दया ना इह related जो कहां से निकलता है standard meridian greenwich meanwhile जो है तो बिटेउं से जो निकलता है यहाँ से तो यहां से जो निकलता था उसके आगे east उसके पीछे west तो यह west में है तो सेंस में यहां पर जो लिखा है ना बहुत अच्छी तर्य से लिखा है बहुत सही एकदम से ठीक है क्या दि कॉंटिनेंट लाइस कंप्लीट ली नदन मतलब ग्लोब के नॉर्थ में और वेस्ट में तो नदन वेस्टन हमिश्वेर में लाए करता है नौर्थ अमेरिका आगे साथ अमेरिका लाइस मोश्चLNI इन दी सदर्मेस्वेर जद फैने चलू हो गया देखो क्या एकदमोलाइस पə लाइक करता है वह का है वह भी समझ रयों जरू दिखका पैसी एक्वेटर लाए जmeno डिगरी तो उस एक्वेटर के निछे जो हैचात के through its length from north to south, हाँ जी, ये भी जानने वाली चीज है, क्या, कि South America में क्या है, South America में world का जो longest mountain range है, ठीके, longest बोला लेको, longest, highest तो हमारे पास है या, ठीके, highest हिमालियास जो है, तो हिमालियास क्या है, हिमालियास इंडिया में है, इंडिया इसे वाले पार्ट में है, clear, और अगर बा दूर तक चलते आ रही है न, ऐसी, तो वो mountain range जो है, वो mountain range कहाँ पे, South America में, ठीके, ये यहाँ पे, ये South America में, जो है, तो वो South America में क्या, longest mountain range है, longest mountain range का नाम क्या है, एंडियान रखना है आपको, one marks में important question बन जाते हैं, एंडिया इस mountain range जो है, तो वो यहाँ पे South America में ऐसे चलती है, ठीके, मतलब इस तरह से यहाँ पे क्या है, पूरी run कर रही है, ये, एंडिया mountain range, clear, आप देखो आगे क्या है, तो, एंडिया mountain range हो गया, एंडिया mountain range के राद में क्या है, South America has the world's largest river, the Amazon, अब फिर वो ही longest largest में confusion नहीं रखना है, मैंने आपको होता है, आफ्रिका मे में क्या है, एफ्रिका में आप देखो कि तो longest river, river Nile, लेकिन largest river की जब बात करते हम, तो South America has the world's largest river, the Amazon river, the great Amazon river, ठीके, तो Amazon river जो है, तो Amazon river इस तरह से ब्रजील वगरा से होते हुए जाती है, और Atlantic Ocean में ड्रेन करती है, लेकिन जब भी जाती है, तो अपने साथ में बहुत सार देती है, वो ट्रिब्यूटरी कहलाती है, तो ये South America में क्या है, South America में ब्रजील वगरा, जो ब्रजील, पेरू, कोलंबिया, वेनेजूला, ये सारी कंट्री से मिलती हुए जो rivers है, वो सब rivers से एक पूरा drainage system बनाती है, ठीके, Amazon basin बनाती है, तो ये world की largest river है, ठीके, बहुत ज continent है, पांच continent पढ़ लिए, जरा रिकॉल करते हैं एक बार, Asia पढ़ा हमने, Europe पढ़ा हमने, Africa पढ़ा, North America और South America, पांच पढ़ लिए, अब है Australia, Australia कहा है, वल्ड मैप पे देखो जड़ा, तो वल्ड मैप अगर हम देखे हैं, तो ये दर ये कोने में छोटा सा एक, Southern Hemisphere में ज the smallest continent that lies entirely in Northern Hemisphere, ठीक है, सबसे छोटा continent, जो पूरा का पूरा क्या है, पूरा का पूरा सबसे छोटा एंद शाइसमें ये सबसे छोटा जो Southern Hemisphere में है, बाकी जो दूसरे Southern Hemisphere में continent है, वो कौन-कौन से जयो साओथ अमेरिका भी आता है, Southern Hemisphere में, major part आता है, आफ्रीका भी आता है Southern Hemisphere में लेकिन ऐसा एक ऐसा continent जो पूरा का पूरा Southern Hemisphere में है और सबसे छोटा Southern Hemisphere का continent है ठीक है आगे क्या है It is surrounded on all sides by the Oceans and Sea तो अगर आप देखोगे Australia को यह है Australia ठीक है यह हाँ एक चीज और बताता हूँ मैं आपको पता है हमारे साथ में confusion है confusion ऐसा है कि हम usually जैसे स्क्रेइब बुक में भी आस्ट्रेलिया लिखा और कि साथ क्या क Whatsand क्या भी आता है मेलेनेस्या भी आता है भी यह सारा पार्ट आता है तो अस सेंस में क्या है उस सेंसमें कि देखें तो यह पुरा ओश्याना कॉन्टेटियों और और इंट्रस्टिंग चीज देखो आपकी बुक अभी अपडेट नहीं हुए लेकिन मैं आपको बताता हूं एक नया कॉंटिनेंट और डिस्कवर किया गया है जिसमें न्यूजिलेंड और ये कुछ आसपास के आइलेंड आते हैं अब आपका होमग में देता हूं चलो आप थोर अब क्या होता है तो इसलिए से आइलेंड कॉंटिनेंट कहा जाता है छे हो गए अब सात्वा देखो सात्वा के एंटार्टिका एंटार्टिका काहां एक एप एक ऐसा Claire Nantes जिसे एंब यूजोज़ ब्हूल जाते है क्यों कि महां पकप₂ज हम एप आउ जी यह रहता भी यह देखो यह हमारे पास ग्लोब अब ग्लोब पे आप देखोगे तो यह तो ग्लोब होगे सारे कॉंटिनेंट दिख रहे आपको उपर से अब जो अंटार्टिका हम पढ़ने वाले ना तो अंटार्टिका इधर है साउत में एक दम साउत में दिखता नहीं है यहां से तो अ से कम्प्लीटली लाय करता है साउथ में अंटार्टिका अब अंटार्टिका की इंट्रेस्टिंग चीज और देखते हम तो इस साउथ पोल लाइस अल्मोस्ट एड़ी सेंटर ऑफ इस कॉंटिनेंट तो यह नीचे की तरफ इसका 3D में यहां देखिए तो यहां साउथ पोल है नॉर्थ पोल और साउथ पोल वताया था आपको स्टार्टिंग चैप्टर्स में तो नॉर्थ से साउथ तक जो पूरा एक्सिस निकला हुआ है न दहीं गतलु है तो साउथ पोल अंटार्टिका में आता है इस परमानेंट्व फिलेशेत थी टेक आइसिट हाँ जी यह जानने वाली धर VOICE क्या कि की जोब वर में तो सोलर इंसुलेशन कम जाएगी और जमीन है थमीन के उपर क्लेश एक पर मेंट इससे सब कुछ there are no permanent human settlements अच्छा पर्मानेंट भी लिखा यहां पर समझना क्या है यहां पर पर्मानेंटली यूमन बिंग्स नहीं रहते हैं मतलब टेंप्रेरी तो रहते हैं तेंप्रेरी कैसे रहते हैं वह समझाता हूं तो यहां कि कि क्या क्या resources हैं यहां पर क्या possibilities हैं तो अंटाटिका में क्या होती है study चलती रहती है तो there are no permanent human settlement क्योंकि permanently कोई नहीं रहता है study पर बस से जाते हैं लोग पढ़ते हैं लिखते हैं वहां पर research करते हैं वापिस आ जाते हैं clear तो research station बनाए हर country अलग लग research station बनाए तो India also has research station देर ठीक है these are named as Maitri and Dhakshan Gangotri तो Maitri और Dhakshan Gangotri यह इंडिया के research center है आप बताओ मुझे जला यहां तक सारी चीन समझ में आ गई हैं सारे continent होगए हमारे तो साथों कॉंटिनेंट एक बार फटाक से रिकॉल करेंगे सारे एशिया यूरोप बोलो जलती उदर से एशिया यूरोप एफरीका ठीक है नॉर्थ अमेरिका पड़ा साउथ अमेरिका और और अस्ट्रेलिया के बाद में हमने ये लास्ट में पड़ा एंटार्टिका तो य पड़ने से फ़़ल एक इंपोडन चीज कि magnet brain पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सारी चीज़े सारे सब्जेक्ट सारे सबजेक्स के चैप्टर्स चैप्टर्स के सब टॉपिक सिर्फ सोशल ही नहीं सोशल के अलावा साइंस हिंदी इंग्लिश-्मैथ सब कुछ ठीक है सब कुछ आप आपको ऐसे ही video lecture के format में available हैं जिने आप क्या कर सकते हैं पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और बहुत आसानी से अपना syllabus घर बैठे complete कर सकते हैं तो अपने juniors और seniors को भी बताइएगा ठीक है next video lecture में मिलते हैं till then stay connected keep learning thank you thank you very much इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे hydrosphere के बारे में hydrosphere क्या होता है यह आपको मैं पहले बता चुका हूँ तो मतलब हमारे अर्थ का वो वाला domain जहां पर पानी पाया जाता है समुद्र तालाव नदी लेक्स रिवर सब कुछ ठीक है तो वो क्या हो गया वो hydrosphere का पार्ट हो गया अब देखो हमारा जो अर्थ है अर्थ को क्या कहा जाता है blue planet कहा जाता है क्यूं कहा जाता है जरा ब्लू कलर कर देते हैं तो उसे ब्लू ब्लाइनेट कहा जाता है अगर आप देखो के तो पिछले वीडियो में आपको लिथास्फेर कंप्लीट कर वा चुका हूं तो लिथास्फेर में हमें कॉंटिनेंट्स समझेते एशिया ठीक है एशिया उसके राद में ऑस्ट्रेलिया आफिर अफरीका नॉर्थ अमेरिका साओध अमेरिका सारे कॉंटिनेंट्स अब कॉंटिनेंट्स जो है तो लैंड वाला पार्ट हो गए ठीक है वो लिथास्फेर का पार्ट हो गए लेकिन अभी आप देखो के ब्लू-ब्लू कलर में यो पानी भरा हुआ थिखरा है नहीं most of its part is being covered by water bodies, ठीक है, water bodies तो map पर कर देखोगे, मैंने आपको map वाले chapter में बताया था chapter 4 में, क्या, कि हम usually when we draw maps, तो हम blue color से क्या denote करते हैं, what does the blue color signifies in the map, it signifies water, तो पानी बताते हैं, ठीक है, अब देखो क्या है, तो more than 71% earth is covered with water, अब हम water को blue planet इसलिए भी कहते हैं, जैसे कर आप आप यह अर्थ देखोगे, तो पूरा अर्थ आप देखो तो यहाँ पर जमीन कितनी दिख रही है आपको, यह यहाँ पर थोड़ी से यहाँ पर बाग यह पूरा पानी है, ठीक है, इधर नीचे पूरा पानी है, यहाँ देखोगे तो इधर पूरा Atlantic Ocean है, तो अर्थ का 71% स से ज़्यादा पार किया है, पानी में दुबा हुआ है, तब सपेस से अगर आप देखो गे ऊपर से तो आपको लेंड दिखेगी, लेकिन ज्यादा क्या दिखेगा, ब्लु कोलर दिखने आला है, पानी दिखने वाला है, तो यह अर्थ में कौन सा स्फियर दॉमिनेट करता आप यह नहीं बोलोगे hydrosphere या फिर lithosphere या फिर atmosphere बाकि जो visible देखा जाएगर space से तो earth blue दिखता है ठीक है पानी पानी दिखता है सब कुछ clear अब देखो क्या है अब आप बोलोगे तो मज़ेदार बात इतना सारा पानी है हमारे पास ठीक है अर्थ का 71% मतलब 29% जमीन है बाकि पूरा पानी है तो इतना पानी है फिर तो पानी की shortage नहीं होना चीए पानी खूब क्या करो वेस्ट करो ऐसा सोच सकते हो लेकिन फिर भी ह कि यह जो पूरा 100% पानी है ठीक है पूरा पानी अर्थ में जितना भी पानी है तो इस पूरे पानी का क्या है आउट अफ देट 97% अफ अर्थ's water is found in oceans ठीक है तो अब यह जो पूरा इतना सारा पानी दिख रहे इतनी बड़ी-बड़ी water bodies दिख रही है तो इस सारी water bodies जो है जितना भी पानी है अर्थ पे ठीक है यह अर्थ का मतलब मानलो पूरा पानी है तो पूरे पानी का क्या 97 to be more precise 97.2% of earth's water is in ocean अब ocean में समुद्र में पानी है तो कैसा होगा समुद्र में पानी है नमकीन होगा ठीक है तो वो क्या होगा salty water होगा नमकीन पानी है नीबू डाल क उसमें नीबू पानी बना के पी सकते हो बस और कुछ नहीं कर सकते हो आप तो उस तरह से क्या है कि अब देखो यह salty water है तो यह किसी काम का नहीं है 97% जो पानी है वो किसी काम का नहीं है तो जो अभी इतना सारा पानी देख रहा था वो पूरा का पूरा पानी किसी काम का न तो out of that 97% of earth's water is found in oceans चलो 97% तो गया हमारे हाथ से large proportion of water is in the form of ice sheet and glaciers अब देखो बचा कितना था 2.8 बचा था अब इस 2.8 में भी क्या 2.77 ठीक है एक major chunk ये भी पुरा पुरा ही गया तो जितना fresh water है तो fresh water का भी एक major हिस्सा क्या है या तो glacier के रूप में है तो glacier के रूप में कहां पाया जाएगा पहाडों के उपर जैसे हमालियास पे glaciers है ठीक है नौर्थ पोल पे साउथ पोल पे तो क्या है large proportion of water is in the form of ice sheets and glaciers तो अधिकतर पाट क्या है या तो ice sheet के form में देखने को मिलता है या फिर glaciers के form में underground है या तो ठीक है तो हम जो बोलते हैं कि पानी है पानी है तो वह पानी एकदम intermediate use के लिए निए कि बस आप immediate use के लिए निए कि आप उसे use कर लो बस आपका glass भरा और पी लिया जो हमें surface पे पानी दिखता है जो नदियां दिखती है जो तालाब दिखते हैं हम सोचते हैं इतना सारा पानी नदी में इतना सारा पानी तालाब में वह कितना है underground water जो है तो उसे pump out कर लें tube wells के थूरू लेकिन वो खतम हो जाएगा फिर क्या करोगे बजाते रहे न ताली ठीक है तो क्या है water for use तो ये fresh water जो है वो बहुत कम है हमारे पास ठीक है और इसी कारण से क्या बोला जाता है hence despite being blue planet we face shortage of water तो blue planet जो है तो यहाँ पर हाती के दाथ खाने के कुछ दिखाने के कुछ उस तरह की बात है कि अर्थ पूरा blue है बहुत पानी है लेकिन काम का कुछ नहीं है तो हमें क्या करना होगा अभी जो हमारे पास है उसे हमने बहुत judiciously यूश करना चाहिए ठीक है वेस्ट नहीं करना चाहिए इसलिए आप अप समझ में है ना क्यों बोलते पानी बचाओ पानी बचाओ इतना पानी है लेकिन वो पानी काम का जो हो बहुत कम है चलो यह तो मैंने पूरी पानी की कहानी सुना दिया आपको बागि अब hydrosphere से आप समझ में आये आपको क्या चीज़ है तो hydrosphere मतलब the part of the earth's surface which contains water ठीके अब water है तो water में भी हमारे काम के लिए तो बहुत कम पानी है हमारे पास हमें उसे conserve करना चाहिए अब water bodies कौन कौन सी है क्या-क्या मिलके hydrosphere बनाता है दिसकस करने वाले है नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में आयोग यहां तक चीज़े समझ में एक important बात और सुनो तो class 4th से class 12 तर magnet brain पे सारे वीडियो लेक्चर्स arranged format में मिल जाएंगे आपको सारे subjects के और यह सारी चीज़ें free of cost मिलेगी तो आपको क्या करना है घर बैटके अपना syllabus complete करना है सारे वीडियो लेक्चर्स आप घर बैटके आराम से देख सकते हो पढ़ सकते हो और समझ सकते हो अपना syllabus टाइमली complete कर सकते हो अपने juniors और seniors को भी बताईए magnet brains के बारे में क्लियर है next video lecture में मिलते हैं next topic के साथ till then stay connected keep learning thank you thank you very much hello everybody this is तिग्रास सिंग राजपूत welcome to magnet brains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम oceans के बारे में पढ़ेंगे पिछले वीडियो में मैंने आपको hydrosphere के बारे में बताया था hydrosphere वो domain earth का जहां पर पानी पाया जाता है पानी मिल गया ठीके अब आगे देखो क्या है तो अगर oceans की बात करते हैं तो पानी कहा है oceans में अब oceans कहा है तो ocean बहुत सारे हैं अलग अलग जगा है और तो अर्थ पे कितने oceans हैं वो सारे oceans हम क्या करने वाले इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने आने समझने वाले कहां हैं यह सारी चीजे में आपको इस वीडियो लेक्चर में comprehensively बताऊंगा fine देखिए तो oceans are the major part of hydrosphere तो को hydrosphere मतलब पानी अब पानी जो है तो मैंने आपको होता है कि अर्थ पे जितना भी पानी 97 परसेंट क्या है 97.2 परसेंट जो है तो वो पुरा का पुरा ओशियन में तो इस सेंस में क्या कहेंगे ocean are the major part of hydrosphere hydrosphere और कहां कहा है तो ओशियन के लावा जैसे अब बोलो के जाएगा कहां रहेगा तो अर्थ पर ही तो हमेशा एक जगा से दूसरी जगा मूव करते रहता है दिखता नहीं है लेकिन फिर भी क्या है ocean water is continuously on move अब बोलो के जाएगा कहां रहेगा तो अर्थ पर ही तो हाँ वो एक जगा था दूसरी जगा क्या करता रहता है सर्कुलीट करता रहता है पानी एक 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 एकशामपल जैस्ए मैं आपको देते कि आ तोrator आगए आगले की udah रहती आगर बांद के area पर आजाती बाहर या फिर अंदर समुद्र अगर खीच ले जाता तो बहुत अंदर अपने आप तेरते तेरते चले जाती है ठीक है उसमें क्या उसमें बहुत सारे factors काम करते तो यह एक example है कि बताता है कि यह ocean का जो oceans होते हैं तो oceans में जो water is on continuous मूव हमेशा चलता रहता है पानी ठीक अब उसको चलाते कौन है तो देखो अलग-अलग factors है waves है tides है ocean current है अब waves, tides, ocean current तीनों चीज़ अलग है कैसे सोचो जड़ा waves क्या होती है waves याने लहरे आप दिखते हैं इसे इसे पानी कैसे move होता है तो tide क्या होता है rhythmic rise and fall of water आप 7th class में waves, tides, ocean current इन सारी चीज़ों को पढ़ोगे तब मेरी याद आएगी फिर से एक बार ठीक है और उसका भी वीडियो तो आप वी पढ़ सकते हो तो यह चीज़ द्यान अब को कि अभी शॉट में समझ लो वेर मतलब लहरे होंगी, tides मतलब क्या होता है जो पानी बढ़ता और घटता है समुद्र में, क्यों बढ़ता है सब बता है मैंने, ठीक है, तो tides हो गया और तीसरा क्या जिसे ocean current, तो अ समझना कि समुद्र को चुदो का current लग जाएगा एसा ocean current, ocean current मतलब क्या है कि जो समुद्र होता है, तो समुद्र में पानी क्या करता रहता है, समुद्र में पानी एक जगह से दूसरी अगर डिस्प्लेस होता है बहुत सारा पानी किया यहां से बैके कहां चले गया कहीं और चले गया जैसे for example देखें हम की बात पढ़ लिए हमने oceans होते कौन कौन से तो जो मेजर ocean से देखो यह से Pacific Ocean Atlantic Ocean Indian Ocean Southern Ocean और Arctic Ocean तो यह पांच समंदर है वेट पांच समंदर हम तो ऐसा सुना है गाना की साथ समंदर वाला गाना सुना है तो साथ समंदर है और यह पांच क्या से देखो टेक्निकली क्या है यह Pacific इस साथ समंदर बना दिया है तो अब यह Pacific Ocean को दो में डिवाइड कर दिया है तो नदन पैसिफिक ओशियन और यह हो गया Southern Pacific Ocean यह हो गया Northern Atlantic Ocean और यह हो गया Southern Atlantic Ocean तो इस कारण से क्या है कि वो डिविजन हो गया साथ में बाकि मेनली होगा देखें तो देर आर फाइव मिजर oceans clear और और यह five major oceans कौन-कौन से हैं इससे समझते हैं चलो देखो तो यहां पर दिया है पहला Pacific Ocean आप एक एक करके सारे पढ़ेंगे ध्यान रखना है चीदों को अच्छे से समझना है कहां कौन-कौन से ओशियन से Pacific Ocean तो the Pacific is the largest ocean Pacific Ocean जो यह largest ocean सबसे बड़ा ocean Pacific Ocean ठीक इसे largest क्यों कहा ज करता है इतना बड़ा अगर आप इसे वाल्ड मैप पे देखो तो भी समझना जाएगा कि Pacific Ocean यहां से यहां तक और इदर यह अब अर्थ तो गोल होता है ना एक काम करो जैसे मैप बनाओ ठीक है एक मैप पेपर पर बनाओ और पेपर को ऐसे जोड़ो गया तो एक अगर गोल सरकल बनाते हो आप तो वो दिखेगा क्या गोल हो गया तो इसी तरह से ग्लोब जो रहता है अगर पूरा मैप इसको यह आपके सामने प्रेजेंट कर दिया गया जैसे यह यह मान लो जैसे यह है तो अब इसको क्या किया जाता अगर मैं यहां से काटता हूं बीच में से और जैसे यह यहां पर समूद्र है इतना पूरा नीचे रेड कलर में देखा रहा हो आपको तो यह ओशानिक बैड है और यह ट्रेंटल यह कॉंटिनेंट में दर यह कॉंटिनेंट्स हैं तो इस तरह से अलग-अलग एरियाज होते हैं अब ट्रेंश आफ दी अर्थ लाइज इन पास तो पैसिफिक ओशियन में मरियाना यह ट्रंच है अब दी पैसिफिक ओशियन इस ऑल्मोस्ट सर्कुलर इन शेप एशिया ऑस्ट्रेलिया नॉर्थ एंड सौथ अमेरिका सराउंड सिट ठीक है तो अगर आप देखोगे तो पैसिफिक उशिन सर्कुलर ने अच्या एक और चीज़ बताता हूं है सर्कुलर जो है ना तो इसे हैं पे पैसिफिक रिंग ओफ फायर भी कहा जाता है रिंग ओफ एसा लग रहा को लिग में चल रहा है रिंग और इसलिए क्यूंकि यहां पर बहुत सारे वालकेशनों है यह पूरे एरिया म है ठीक है पूरे एरिया में वॉल्कैनोज हैं अर्थक्वेक आते हैं तो वहां पर क्या है कि सब destructive boundaries नहीं है ठीक है destructive boundaries इसलिए इससे क्या कहा जाता है Pacific ring of fire कहा जाता है अब यह destructive है क्यों क्यों यहीं पर वॉल्कैनोज है और क्यों यहीं पर बहुत जादा अर्थक्वेक आते हैं तो यहां पर plate boundaries है plate boundaries जो lithosphere plate होती है lithospheric plate मतल्द जिनके उपर अर्थ हमारा क्या है तैर रहा है न तो वह plates यह joint जो है तो plates के joint पूरे यहां पर है यह अलग-अलग plates के तो इस कारण से क्या है यहां पर बहुत जादा volcanic corruption होते अर्थक्वेक आते हैं अगर अभी आपको confusion हो रहा है कुछ तो चिंता मत करो अभी आपके syllabus में नहीं है आगे classes में और पढ़ोगे मैंने just for knowledge आपको बता दिया ठीक है अब देखो आगे क्या है तो अब अगला ओशन है Atlantic Ocean अब Atlantic Ocean को समझो क्या है Atlantic Ocean the Atlantic Ocean is the second largest ocean in the world Pacific के बाद में जो दूसरा सबसे बड़ा ओशन है वह Atlantic यह है Atlantic Ocean पूरा अब Atlantic Ocean को अगर आप देखो कि तो यह S shape में है ठीक है एक चीज़ हमने आपको यहां पर बताना था और यह देख लो तो Asia Australia South America North America यह Pacific Ocean को सराउंड करते हैं वही पर अगर आप Atlantic Ocean को देखो के तो North America South America West में नहीं East में तो Eastern part of North America and South America ठीक है फिर यूरोप का Western part और अफ्रिका का Western part तो यह आला जो पार्ट है पूरा यह क्या बनाता है यह S shape जो बनाता है वह Atlantic Ocean है ऐसे दियाम रखना ना S shape जो बनाता है उसका नाम Atlantic Ocean है ठीक है तो the Atlantic is the second largest ocean it is flanked by Northern North and South America on the Western side and Europe and Africa on Eastern side North America South America Europe और अफ्रिका ठीक है अब यह ली लाइन देखो interesting है the coastal line of Atlantic Ocean is highly inundated inundated क्या होता है देखो मैं बताता हूँ मानलो जैसे यह coastal area है पूरा तो यह coastal area पर बहुत ऐसा क्या है जैसे कहीं पर यह coastal area सिंपल सा यहां समुद्र है ठीक है समुद्र का पानी आ गया लेकिन ऐसा Atlantic Ocean में नहीं है Atlantic Ocean में कैसा है देखो तो Atlantic Coast पे ऐसा है कुछ inundated इस तरह से क्या है तूटी हुई तूटी जमीन है तो उसका फाइदा क्या है मैं समझाता हूँ देखो दोनों में comparison करते हैं अब एक जगा कोस्ट ऐसा एकदम पूरा clean है मतलब आपको यहां पर पोर्ट बनाना है तो पोर्ट बनाने के लिए आपको क्या करना होगा पोर्ट बनाने के लिए आपको इस तरह स मतलब highly inundated का एक फाइदा रहता है कि यहां पे क्या रहता है बहुत जादा रॉक वगेरा रहती है तो natural harbor बन जाते मतलब जब कोस्ट इस तरह से तूटा हुआ है तो उससे फाइदा यह मिलता है उससे फाइदा यह मिलता है कि आपको ज़्यादा construction नहीं करना पड़ता है आ उसमें क्या है उस तरह से जो उसकी coastal area तो वहां पर क्या है rocky surface और जिसमें क्या है बहुत सारे अंदर अंदर आप ऐसा देखो कि तो finger like projections है उंगलियों की तरह जैसे हम रहते हैं कि मानलों यह है यह अगर coastal area inundated तो आपको क्या करना है शिपलाना और यहां पर पार्क करना है तो आपको क्या करने के जगा नहीं मिलती फिर आपको क्या करना पड़ता गड़ा करके मतलब एक तरह से कोस्ट बनाना पड़ता है यहां पर हारबर बनाना पड़ता ठीक है पार्किंग के लिए लिए लेकिन अब inundated coastal area तो आपको शिपलाना और आसे पार्क करना है बस तो रेडिमेट क्या मिल गए पोर्स मिल गए वह चीज रहती है आप ठीक है तो अट्लैंटिक ओशन में इसी कारण से कहा है बहुत सारे नैचरल हारबर मतलब नैचरली वहां पर आप शिप अपनी पार्क कर सकते हो ठीक है आगे देखो क्या है फ्रॉम दी पॉइंट आफ यहां स्छी लेते और मतलब यहां अस यहां पर Schuld देखें ठीक है तो दिन भर कड मतला करती है give you ओशियन को क्रिस क्रॉस करा करती है बहुत जादा होता है तो from the point of view of commerce it is the busiest ocean बहुत जादा इसमें क्या करते है क्या होता है ट्रेड होता है ठीक है तो यह Atlantic Ocean हो गया दो शेन हो गया हमारे तीसरा और कौन सा है इंडियन ओशियन ठीक है feel proud इंडिया का नाम आ गया तो इंडियन कंट्री नहीं है लेकिन इंडियन ओशियन तो इंडियन ओशियन बोल रहे हैं तो यहां पर नाम आ रहा है कंट्री का वह कौनसी कंट्री है इंडिया तो इंडियन ओशियन की सिंग्निफिकेंस यह है कि उस ओशियन का नाम उस पूरे के पूरे महासागर का नाम हमारी कंट् तो समझो इस चीज को जैसे यह पूरा इंडियन ओशियन आप देखो तो अल्मोस्ट ट्रैंगुलर है इस तरह से अल्मोस्ट तरह से अल्मोस्ट ट्रैंगुलर अब सवाल यह मन में कि इसका नाम इंडिया की ऊपर क्यों रखा है तो कर आप देखोगे इंडियन ओशियन में बहुत सारी कंट्रीज अपनी बॉर्डर टच कर रही है जैसे आप देखो यहां तंजानिया कीनिया सोमालिया साओधिय अरिबिया ओमान पाकिस्तान इंडिया वर्मा मलेशिया सुमात्रा औस्ट्रेलिया कितनी सारी कंट्रीज की लेकिन किसी के पास भी इंडियन ओशियन में इंडिया के इतनी बॉर्डर नहीं है मतलब इंडिया के इतने लंबी कोस्टल लाइन नहीं है इंडिया की जो पोजिशन है बहुत स्ट्रेटेजिक है मतलब हम प्रोट्यूट प्रोट्यूट करना मतलब एकदम अंदर तक गए इंडिया नोशन में देखो ना यह इंडिया नोशन में अंदर तक पनिट्रेट कर गए तो हमारे पास बड़ी कोश्टल लाइन एक डवलप कंट्री अगर देख डवलप इन दे सैंस कि यह जो दूसरे नेशन है तो दूसरे नेशन के पिक्षा में हम ज्यादा अच्छी हुए ति यह जोग्राफिकल ही देखते हुए क्या होता है? इंडिया नोशन का नाम इंडिया के ऊपर रखा जाता है, तो इस्सेंस में हाँ पर लिखा गया में देखो कि तो यह पुरा का पुरा Asian continent esther तो उससे यह बंदा गुवा एंडियन ओशियन अब इंडियन ओशियन जैसे यह है इंडियान उश्यान तो इंडियान उश्यान की नीचे का यह आज़ एन्ट ऑसे शने से इसे सथै और अपया का यह थौछिणी कॉछ Saat में है पर कितना साउथ में आप बोल दो कि पोल पे ऊश्यन नहीं है तो 60 डिग्री जो है जो क्या है एक तरह से अंटार्टिक सर्कल जो आर्टिक सर्कल उपर होगे यह नीचे अंटार्टिक सर्कल जो है ना तो अंटार्टिक सर्कल के नीचे-नीचे का जो पार्ट है वो सदन तो समझना घृप टी आर्टिक ओशियन एज लोकेटेट विदिन दी आर्टिक सर्कल इंड सराउंड्स दी निदन पूल तो जैसे सदर अगे यह वैसे ही, North में क्या है, Arctic Ocean है, है यह देखो उपड़ी यहां पर यह वाला जो पाट है यह Arctic Ocean है, थीके, तो North Pole म मैं 60 डिगरी North के उपर, यह 60 डिगरी North जिसे हमने यह देख लिया, थीके, यह 60 डिधरी North है, Arctic Circle है, Arctic Circle के उपर का यह जो जा जाता है, Arctic Ocean, फाइन अब Arctic Ocean में देखो The Arctic Ocean is located within the Arctic Circle and surrounds the North Pole तो यह North Pole यह जो है तो उसे surround करता है यह Arctic Ocean आगे समझ में It is connected with the Pacific Ocean by a narrow stretch of shallow water known as Bering यह important चीज़ है अब आप पूरा Arctic Ocean देख लो तो Arctic Ocean लगबग लगबग क्या है यह Atlantic Ocean पे भी आ रहा है वो इधर Pacific Ocean पे भी आ रहा है सारे Oceans को cover कर रहा है मतलब उपर से अगर देखो के तो सब के साथ टच हो रहा है ऐसा रहतना है कि यह उपर वाला मानलो नीचे आप पांच उंगलिया है यह पांच उंगलिया लेकिन पांच उंगलिया जुड़ी किस से इनके उपर यह जो है ठीक है टॉप पर कर देखो गए तो जैसे यह देखो यहां पर यह Atlantic हो गया यह Pacific हो गया Atlantic और Pacific यह नीचे की तरफ है लेकिन उपर से तो किस से जुड़े हो गया है उपर से जुड़े है वह Arctic Ocean से और एक और चीज यहां पर बताई गई गई है तो मैंने स्ट्रेट समझाया था स्ट्रेट क्या होता है छोटा सा चैनल एक पासेज जो क्या करता है दो बड़ी water bodies को connect करता है तो Arctic Ocean और Pacific Ocean ठीक है इट इस connected with the Pacific Ocean by narrow stretch of shallow water known as bearing bearing straight जो होता है यह मैं आपको दिखाता हूँ चलो यहां पर यह देखो यह क्या होता है यह है पूरा Pacific Ocean ठीक है Pacific Ocean में bearing sea है जो और यह है उपर की तरफ Arctic Ocean ठीक है इसे imagine करो जैसे मैं यहां पर आपको दिखाता हूँ तो यहां से और बहतर हो जाएगा यह वाला देखो ठीक है यहां पर क्या है आपको यह Arctic Ocean दिख रहा है यह Pacific Ocean दिख रहा है अब यह जो यहां पर दोनों के बीच में एक narrow passage एक shallow passage है तो इस shallow passage जो है वो किसी इसका है वो है उसे Baring Strait के नाम से जाना जाता है इस ट्रेट को यह दोनों water bodies को जोड़ता है Baring Strait ठीक है so this was all about हमने क्या क्या सारे oceans जो है सारे oceans कौन कौन से एक बार recall करते है चलो तो सारे oceans पर हमने Pacific Atlantic Indian Ocean ठीक है Southern Ocean और Arctic Ocean अब इसको साथ बनाना है तो North South North South कर दो मतलब North Pacific कर दो South Pacific कर दो North Atlantic कर दो South Atlantic कर दो तो इस तरह से साथ ocean हो जाएंगे साथ समंदर वाला गाना गाले ना फिर ठीक है यह सारी चीज़े मैंने आपको oceans के बारे में बताई आयो अब आपको world geography समझ में आ जाएगी थोड़ी सी जो major domains of the earth पढ़ रहे तो अभी क्लास 4 से क्लास 12 अभी 7 ना तो अभी तो बहुत सारा पढ़ना है पढ़ोगे ना पूरी पढ़ाबादी करने का प्लान तो है तो 7 से आप 8 में जाओगे आगे भी 6 से आप क्या करोगे 7 से 8 में जाओगे 8 से 9 में तो आप जहां भी जिस भी class तक जाओगे Magnet Brains आपके साथ चलेगा कैसे तो Magnet Brains के YouTube चैनल पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सारी चीज़ है सारे वीडियो लेक्चर्स जो है सारे सब्जेक्स के सारे चैप्टर्स अवेलेबल हैं जिन्हें आप क्या कर सकते हैं घर बैठे पढ़ सकते हैं अपना syllabus complete कर सकते हैं feel free to visit our official website आप वहाँ पर भी क्या कर सकते हो वीडियो लेक्चर्स को पा सकते हैं एक arranged format में ठीक हैं यह आपको करना है इतनी चीज़ें बस और अपने juniors और seniors को भी बताते रहना है next video lecture में अब हम जो अगला atmosphere उसके साथ में क्या करेंगे आगे chapter को continue करेंगे till then stay connected keep learning thank you thank you very much पिछले वीडियो तक हमारा जो chapter है ठीक है major domains of the earth तो इस chapter के हमने दो domains को पढ़ चुके समझ चुके हैं अच्छी तरह से कौन कौन से domains थो हमने lithosphère complete कर चुके हैं lithosphère के साथ हमने hydrosphere complete कर चुके हैं अब lithosphère और hydrosphere जब हमने पढ़ा तो इसमें हमने समझा कि हाँ lithosphère में continents होते हैं hydrosphere में क्या देखा हमने hydrosphere में हमने oceans वगएरा सारे सब कुछ पढ़ लिए अब जो तीसरा स्फेर है हमारे पास वो तीसरा स्फेर कौन सा है वो तीसरा स्फेर है एट मॉस्फेर ठीक है अब एट मॉस्फेर शब्द उसन के क्या समझ में आता है जो हवाव वाला जो स्फेर है वो एट मॉस्फेर होता है ठीक है तो the earth is surrounded by a layer of gas called the atmosphere अर्थ जो है तो अर्थ के चारों तरफ क्या एक जो layer of atmosphere है ठीक है layer of air है वो atmosphere कहलाता है जैसे इदर समझें आपे यह हमारा प्यारा अर्थ ठीक है अब अर्थ के ऊपर आप देखोगे तो यहां पर क्या है बहुत सारी layers है किसी इसकी अलग-अलग air masses की clear है तो अर्थ को एक तर क्या है हवा है आपके ऊपर भी आपके आजू-बाजू भी यहां भी हवा थी आप जहां पड़र हो वहां भी हवा है तो पूरा मतलब पूरा जिसमें क्या होती हवा होती है तो वह atmosphere का पार्ट होता है और अगर हवा ना हो तो क्या होगा सोच उसके अंदर life supporting gases जैसे oxygen वगर and protects us from the harmful effects of sun rays देखो तो सबसे पहली चीज़ तो atmosphere की जरुवत क्या है कि atmosphere है तभी हम है क्यों क्योंकि atmosphere में क्या है life supporting gases है जैसे oxygen में ने भी बताया वह हम inhale करते हैं तभी हम जिन्दा है दूसरी चीज़ क्या atmosphere हमें बचाता है किस से बचाता है harmful rays of sun अब देखो यहां पर क्या ह जादा जो है ना तो यह आग बबूला हो रहे हैं अब क्या होता है जब सूरज अपनी sun rays को पहुचाता है कहां पर अर्थ पे तो वह sun rays यहां पर अलग-अलग layer of gases बता ही मेरे तो एक layer कौन सी होती है एक layer होती है oxygen ठीक है एक layer होती है oxygen की तो जो oxygen वाली layer है स्वारी oxygen के से जो बहुत intense sun rays आ रही होती तो उससे protection देती है हमें ठीक है अगर ozone layer नहीं होती तो हम सब को बहुत सारी बिमारियां हो जाती है ठीक है क्योंकि जो sun rays direct आ रही है वो बहुत harmful रहती है clear यह हो गया अब अगली चीज क्या देखो the atmosphere is divided into five layers based on composition temperature and other properties अब यह जो पूरा का पूर अब जिसे मैं बता है layers of air है एक एक लेर नहीं बोड़ा हो layers of air तो multiple layers है तो multiple layers में जैसे क्या देखो troposphere है ठीक है stratosphere है mesosphere थर्मosphere है exosphere अब सारे sphere की कुछ अलग अलग properties होती है जैसे aeroplane उडाना आपको तो troposphere स्ट्रेटोस्फेयर की border पर उड़ाओ ठीक है फिर आपको क्या satellite launch करना तो exosphere में होगा फिर जैसे अगर देखते हैं जो thermosphere में जो वो रहते हैं radioactive elements रहते हैं तो यहां पर ions वगएरा जो रहते हैं तो radio के जो frequency वगएरा अलग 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 गैसे देखने को मिलती है तो इस तरह से आपको ध्यान रखना atmosphere में क्या क्या चीज़ें होती है अब अगर आप समप करें जितना मैंने आपको समझाया तो atmosphere क्या है लेयर ओस एयर लेयर अफ एयर वी सराउंड दी अर्थ ठीक है अब उसमें क्या है उसमें अलग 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 चीज़ वो हमें protection देती है अल्ट्रा वाले ड्रेस से life supporting oxygen होती है उसमें उसके बाद में अगली चीज़ क्या है कि depending on the composition temperature and other properties the atmosphere can be divided into five groups ठीक है ट्रोपोस्फेर, stratosphere, mesosphere, thermosphere और exosphere याद रखोगे तो भी अच्छा है ना रखोगे तो भी कोई problem नहीं है सच ठीक है अब देखो क्या है अगली चीज़ the atmosphere the atmosphere is composed mainly of nitrogen and oxygen अब यह जो atmosphere पूरा दिख gases कौन सी है सबसे जादा gases जो है तो nitrogen है और oxygen है अब oxygen तो बहुत जरूरी आपको पता है life supporting या oxygen नहीं होगी तो हम कैसे जिन्दा रह पाएंगे और अगला nitrogen भी atmosphere में बहुत जादा quantity में है तो जैसे देखा जाए तो 78% क्या है 78% nitrogen है 21% क्या है 21% oxygen है तो 78 और 21% 99% जो है लग ल दो गैसे मिलके बनाती है अब बच्चा 1% जो है तो उसमें दूसरी दुनिया भर की तमाम गैसे जाती है ठीक है तो XYZ सारी gases तो जैसे देखा जाए तो carbon dioxide argon ठीक है तो carbon dioxide argon और यह जो दूसरी अलग-अलग gases होती है हीलियम वगेरा वह सारा सब कुछ क्या होता है 1% के अंदर आ जाती है तो यह composition हो गया अब देखा आप बोलोगे इतनी सारी gases है तो gases का काम क्या होता है ठीक है कहां होती जमीन पर आती तो जमीन पर टक्राने के बाद में reflect हो जाती है तो कुछ तो बापिस निकल जाती है लेकिन यह जो हमारा atmosphere है न तो atmosphere क्या करता है कुछ gases को trap करके रखता है रोख लेता है अब gases को trap करके रखेगा तो उसका फाइदा क्या होता पता है कि मानलो अभी टो sunraise आ रही है लेकिन रात के समय पर संडेज नहीं आएगी और फीर फ्र ठंड लगने लगए कि क्यों क्यों क्यूंकि आप sunraise आ नहीं रही है और जब संड़े नहीं होगी तो हमें ठंड लगई दिखती बात है क्योंकि अर्थ पर पूरे solar system अगर देखोगे तो source of heat चि वहे होई है ना तो atmosphere हमें क्या करता है फाता है कि दिन में जो sun just a poi सो जाती वापिस लेकिन कुछ को क्या कर लेता रोग के रखता है कुछ को अंदर ही वह क्या कर लेता है रोग के रखता है कुछ स्रॉब हो जैसेjarफ ऑगे जैसे तो교 पहार नहीं जाने में वो ट्रैप कर लेते ना अंदर गर्मी लग लगती कार में वही चीज यहां पर होती है तो वह एट्मॉस्फेर क्या करके रखता है तो इसकी इंपॉर्टेंस समझो कि टेंप्रेचर को मॉड्रेट करने में रात के समय में बहुत इंपॉर्टेंट रोल देकरता है हमारा एट्मॉस्फेर लाइफ सपोर्टिंग गैसे जो है जैसे ऑक्सीजन वह हमें कहां से मिलती है इंपॉर्टेंट हो गया ठीक है तो आगे से अब को यह नहीं होगा तो भी बड़ी दिक्कत होगी ठीक आगे देंसीटी ऑफ दी एट्मॉस्फेर वेरीज वि as we go up, इस चीज़ को समझो, जैसे मैंने आपको अभी तक क्या बताया, कि जैसे ये atmosphere आपका, ठीक है, ये sun है, अब क्या होता है, ये sun है, तो यहां से जो solar insulations आ रही है, इस solar insulations अर्थ पर आएगी, अर्थ पर टकराने के बाद में क्या हो जाती, कुछ reflect हो जाती, कुछ तो बा gases भी है, तो atmosphere में जितनी भी gases है, वो क्या होती है, dense gases हमेशा नीचे रहेगी, ठीक है, dense gases नीचे रहेगी, तो atmosphere में नीचे की तरफ, नीचे मतलब क्या होता है, ये जैसे sea level है, तो sea level के बराबर, sea level समझाया था, अब ये दिखो, the density of atmosphere varies with height, it is maximum at the sea level and decreases rapidly as we go up, तो अधिकतर जो gases है, atmosphere में, वो कहा होती है, maximum at sea level, जमीन पे, ठीक है, बेस पे जाधा रहेगी, तो density यहाँ जाधा रहती है, लेकिन आप जैसे जैसे उपर जाओगे न, तो पहारों पर जैसे जाते जाओगे, आप क्या होते जाएगा, temperature गिरते चले जाएगा, ठीक है, temperature गिरते चलाएगा, साथ ही साथ में क्या होगा, density जो है, तो यहाँ पर आप क्या होता है, कि यहाँ पर बहुत कम उपर क्या होती, gases होती है, तो आपने देखा होगा, usually क्या होता है, जैसे जो climbing करते हैं, ठीक है, mountain पे चड़ते हैं, जो लोग, तो वो अपने साथ में oxygen cylinder लेके जाते हैं, oxygen cylinder क्यो उपर oxygen कम होती है, क्यूँ? क्यूँकि oxygen dense होती है, तो dense, जैसे आप आपने यह देखा होगा कि हम with मिल्टी वाला पाणी रहता है, तो मिल्टी नीचे settle हो जाती है, उपर पानी मिटी कम दिखेगे आपको, लेकि नीचे पानी में धिरे-धिरे settle हो जाती है, तो वो तो एक example दे रहा हूं बागी उसी तरह से क्या होता है कि gases जो होती है अलग-अलग तो नीचे जो रहता atmosphere dense रहता है नीचे atmosphere क्या रहता है बहुत dense और उपर उपर जाते जाओगे तो atmosphere में density कम हो जाएगी मतलब वहाँ gases कम है oxygen की कम ही रहेगी इसलिए तो सिलेंडर ले जा रहे हैं वहाँ पर ठीक है यह हो गया अब देखो क्या है तो अब एक concept में समझाता हूं आपको high pressure low pressure का बड़ा interesting मदेदार है इसको अच्छे से समझना जीवन भर काम आएगा high pressure pressure और low pressure का एक में statement बोलता हूं से statement को ध्यान से सुनो गैस एक statement में जो ओलती है न layer तो एर हमेशा कहां चलती है हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती है हाई प्रेशर क्या है सारा सब कुछ बताता हूं देखो एर हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर चलती है एर मूज रूम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर ये गट बंद दो ठीक है अब समझातों क्या है देख अब क्या हो जाती सारी की सारी gases heat up हो जाती गरम गरम हो जाएगी तो वह उपर की ओर उठने लगती वह operation होता ना जैसे ऐसे समझ लो तो वह उपर की ओपर उठने लगी air masses तो यहाँ pressure देखो air का यह pressure होता है यह pressure मतलब high pressure अब pressure air तो उपर जा रही तो pressure कम हो रहे ना तो low pressure हो तो यह low pressure कहलाएगा जहाँ पर solar insulation ज्यादा रहेगी वह area low pressure आगे ना समझ में लो प्रेशर हो गया अब यह low pressure वाली airs क्या करती उपर atmosphere में जाके divert हो जाती है ठीक है divert हो जाती है और जहाँ पर फिर क्या है मैंने पर solar insulation यहाँ ज्यादा थी यहाँ कम है तो जहाँ solar insulation कम होती तो उपर conventional currents नहीं उठ रही है ठीक है और नीचे की तरफ क्या हो जाता है pressure ज्यादा बनता है तो air masses जब नीचे बैठेगी अब यह high pressure प्रेशर नीचे आ रहा है तो यह high pressure होता है अब देखो क्या है तो यहाँ से हवा उठी divert होई और यहाँ बैठ गई है अब जमीन के air masses कहीं तो मूफ करेगी तो वह high pressure से low pressure चलेगी क्यों कि यहाँ जगा खाली होते जा रही है यहां की air masses उपर उठ रही है तो यहां जगा क्या हो रही है खाली हो रही है आप वैक्यूम है तो वह वैक्यूम की तरफ जैसे आप क्या है आप बलून को देखना आप बलून जो air masses है वो move कर जाएगी तो हवा हमेशा कैसे चलती है high pressure से low pressure चलती है movement of the wind movement of wind is always from high pressure to low pressure यह concept हमेशा याद रखना है आपको जीवन भर समझ गए हैं तक बढ़िया समझदार वच्चे हो ठीक है तो this was all about atmosphere तो अब हमारा जो तीसरा major domain था ठीक है कौन सा तीसरा major domain था atmosphere का तो यह तीसरा major domain भी हमने क्या कर लिया cover कर लिया atmosphere वाला भी और इसी के साथ हमारे तीन major domains जो है अर्थ के वो cover हो गए कौन कौन से cover हो गए तो हमने hydrosphere complete कर लिया lithosphere complete कर लिया और यह जो तीसरा पढ़ा भी atmosphere यह भी complete हो गया किसी प्रकार का doubt है feel free to ask in comment section magnet brain पे class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी subjects के chapters, chapters के subtopics बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से आपने पढ़ा सारा सब कुछ video lecture के format में available हैं आप घर बैठे अपना syllabus complete कर सकते हैं feel free to share magnet brains with your juniors and seniors ठीके बताइए लोगों को magnet brains के बारे में कि यहाँ पे जो video lectures मिल रहे हैं video lectures free of cost है आप अपना पूरा syllabus complete कर सकते हैं next video lecture में जो last topic है biosphere वाला उसे पढ़ेंगे और उसे के साथ हमारा chapter भी पर complete होगा till then stay connected, keep learning, thank you, thank you very much hello everybody this is दिग्राश संग राशपूत, welcome to magnet brains इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस video में हम पढ़ेंगे biosphere the domain of life biosphere the domain of life, समझना इस चीज़ को क्या है? अभी तक हमने क्या पढ़ा chapter में जो हमारे major domains थे तो अर्थ के हमने जो दूसरे अलग-अलग major domains पढ़ें तो उसमें हमने lithosphere पढ़ा, hydrosphere पढ़ा और atmosphere पढ़ा तीनो spheres को complete कर चुके, बो हाँ, ठीके? अब तीनो spheres को जो हमने complete करा और अब जो चौथा sphere पढ़ने वाले हैं, तो जिसमें क्या लिखाए थी? domain of life, यानि कि life यहाँ पर possible है, biosphere में, bio means life, sphere मतलब वो जो domain है, तो यहाँ पर life possible है, कैसे? तो ऐसा समझो, अभी तक जितने sphere पढ़े, तो आप सिर्फ जमीन पर भी नहीं रह सकते हैं, आप बोलोग जादू होगी, इतनी भी इंटेक करता था सनलाइट वगेरा तो उस तरह से जादू, धूब बोलके आप खालोगे, पीलोगे और जिंदा रहोगे, तो आपको क्या चाहिए, आपको ऐसा zone चाहिए, जहाँ पर तीनों चीज़े मिलती हो, तो where does the magic happens, तो magic यहाँ पर होता है, जो अलग-अलग sphere है हमारे lithosphere, hydrosphere, atmosphere, अब तीनों जहाँ पर interact कर रहे हैं, आपको रहने के लिए जमीन, पीने के लिए पानी और intake करने के लिए हवा, carbon dioxide जैसे plants का अगर देगे, तो plants को क्या है, अब plants जड़ों के थूरू, soil में से nutrients लेते हैं, पानी लेते हैं, तब ग्रो कर and air, ठीके न, and the magic happens here, life form exists here, life यहाँ पर possible हो पाती है, आगे समझ में यह, अब यह मैने आपको बताया किस बारे में, biosphere बारे में, कि biosphere क्या है, the domain of life, वो clear है, अब आगे देखो कहा है, all the living organisms, including humans, are linked to each other and to biosphere for their survival, ठीके है, तो जितने भी living organisms हैं, living organisms में सब आजाता है, मतलब मै मैं भी आजाता हूं, आप भी आजाते हो, ठीके, जो जानवर गूम रहे रोड पर वो भी आजाते हैं, पेड़ भी आजाते हैं, जो भी जिंदा हैं, तो all the living organisms, including humans, are linked to each other in biosphere for their survival, तो सारे लोग आपस में जुड़े हुए रहते हैं, जैसे, जैसे क्या होता है, प्लांट से oxygen देते हैं, carbon dioxide लेते हैं, उन्हें पानी चाहिए रहता है, तो वो hydrosphere से मिलता है, जैसे मैंने आपको भी बता है, nutrients चाहिए रहते हैं, soil से मिलता है, तो हमें भी पानी चाहिए रहेगा, hydrosphere से ही मिलेगा, तो उस तरह से हम, दूसरे spheres के उपर equally dependent हैं, और उसी के साथ में, द लावाद दूसरे living organisms के साथ में, interdependence बहुत जादा जरूरी है, ठीके, तो दोनो, plant kingdom भी और animal kingdom भी, सारा सब कुछ क्या एक दूसरे के उपर dependent होता, जैसे plant kingdom के अगर बात करें, तो अगर animal kingdom नहीं होगी, जिसमें human beings भी आते हैं, ठीके, दो पैरवाले जानवर हो गई है, तो क्या है, देखिए, कि plants को अगर आप देखो के तो उनके pollination के लिए, उनके आगे बढ़ाने के लिए human beings जरूरी होते हैं, और human beings के survival के लिए plants जरूरी होते हैं, तो interdependence तो है, मानते हो ना, अब देखो क्या है, तो the interrelation among the three domains of environment, explain, अब यह तीनो domains भी जो interrelated रहते हैं, आपस सब होती है, तो वही क्या करती है, वह hydrosphere से evaporation करवाती है, अब evaporation होता है, evaporation उनके आप में बारिश होती है, precipitation होती है, अकर lithosphere ना हो, तो वह पानी कहां जाएगा, बताओ, कही ना कही मैं आपको बताया था, lithosphere में दोनों पार्ट आता है, ocean surface भी आता, ocean bed भी आता, continent भी, तो hydrosphere को भी अपने आपको कहीं पे तो रखना होगा ना, ऐसा तो रहना है कि पानी हवा में तेर लेगा, पानी को जमीन की जरुवत है, जमीन को पानी की जरुवत है, ताकि वो अपने उपर किसी को जीवन दे सके, plants को ग्रू करवा सके, और इन सारे process में atmosphere बहुत जादा यह वहीं पे क्या होगा, evaporation होगा, cloud formation होगा, सारी चीजें होगी, तो तीनो जो sphere है, वो आपस में एक दूसरे के उपर क्या है, interdependent है, वो interrelation है, interrelation among the three domains of environment, तो तीनो domains आपस में जुड़े हुएते हैं, लेकिन अब यह तीनो domains जुड़े हुए हैं, बहुत जादा जरू को काट रहे हैं, तो कही ना कहीं क्या हो रहा है, कि हम किसी ना किसी sphere में, bio sphere में जहां life possible है, उसे disrupt कर रहे हैं, हमारी mining activities, इन सारी चीज़ों के करते हैं, हम क्या कर रहे हैं, lithosphere को disrupt कर रहे है, air को हमने pollute कर दिया है, पानी को थो हम छोड़ी नहीं रहे हैं, एक दम बिलकुल किसम खाली कि हाँ, खतम करना है पानी पूरा, पूरा waste कर देंगे, pollute कर देंगे, ठीक है, industrial effilence उसमें discharge कर रहे हैं हम, और फिर बाद में होता है ही कि हमें गूम के बापिस बिमारिया मिलती हैं, तो इस तरह से क्या है कि बहुत सारे challenges and human beings are required to pay a sincere attention towards these problems, ठीक है, otherwise the future is in danger, ठीक ठीक है, उसकी रक्षा करना, उसका ध्यान रखना हमारा परम करतव्य बनता है, समझाये हैं यहां तक सारी चीज़ें, तो यह last topic था, ठीक है, हमारा chapter जो है, biosphere the domain of life के साथ में हमारा chapter खतम होता है, इस topic के साथ में, अब chapter खतम हो गया है, enjoy, ठीक है, तो chapter complete हो यहां पे, theory part प मैगनेट बेंस पे class 4th से class 12th तक सभी subject जिस तरह से आपने geography पढ़ाना, social science पढ़ते हो न, तो वैसे ही science भी है, maths भी है, और सिर्फ class 6th के लिए नहीं है, 4th, 5th के लिए भी है और उसके अलावा 12th तक के लिए, 7th से 12th, तो ऐसे in shot अगर कहें हैं, तो 4th से 12th तक के लिए सार पर अवेलेबल है, मज़ेदार बात कि सारे वीडियो लेक्चर्स, free of cost अवेलेबल है, तो पढ़िए अपना syllabus complete कीजे, अपने juniors और seniors को भी बताइए, clear, यहां तक यह सारी चीज़ बताना थी, next वीडियो लेक्चर में हम NCIT solutions discuss करेंगे, till then stay connected, keep learning, thank you, thank you very much. इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में NCIT solutions को discuss करेंगे, किस चाप्टर के तो जिस चाप्टर को हम theory part पर पूरी तरह से complete कर चुके हैं, class 6th geography का chapter, chapter है major domains of the earth, इस चाप्टर को हमने काफी अची तरह से सारे topics, sub topics, हर चीज़ को पढ़ चुके हैं, समझ तो सवाल यहाता है कि question answers रह गए लेकिन theory theory तो होगी यह complete, अभी question answers रह गए, questions आपके पास भी है, answers आपके पास नहीं है, मेरे पास हैं, तो answers हम discuss करने वाले हैं, पहले क्या हमारे पास में, पहले question answers हैं, तो answer the following questions briefly, clear, अब देखो क्या है, what are the major, what are the four major domains of the earth, earth के चार major domains कौन क से major domains है, the four major domains of the earth are lithosphere, atmosphere, hydrosphere और biosphere, चारों को हमने बहुत अच्छी तरह से समझा है, समझ में आया है ना, ठीक है, तो यह चार major domains है, आगे क्या एकला question, name दी major continents of the earth, earth के major continents कौन कौन से हैं, उनके नाम बताओ, major continents तो कितने continents से पहले यह बताओ, साथ continent है, ठीक है, अब 8 हो सक सकते हैं, चल रहा है, आटफाल आने की, वह बात अलग है, बाकि अब अभी बुक में जैसा है, तो साथ के साब से पढ़ते हैं, ठीक है, तो the major continents of the earth are Asia, Africa, North America, ठीक है, यह नूडल्स बनाने की जरुद नहीं है, Asia, Africa, North America, South America, Australia, Europe, और Antarctica, ठीक है, इनकी location अप क्या करना है, एक एक चीज में बता दो, आपको सभी को करना है, अपने घर में एक world map अभी से लगा लो, world map लगा हो तो पहले आपको continent visualize हो जाएंगे, broad sense में, कि हाँ, यहाँ, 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 क्या है, continent से, वो continents visualize हो गए, फिर आप countries देखने लगोगे, कि अच्छा, इस continent मे यह, यह countries है, इस continent में, यह, यह countries है, तो ऐसे क्या है कि geographic है, geography पढ़ने वाली, रटने वाली, याद करने वाली चीज नहीं है, अगर आप सोचो कि English, Hindi की तरह geography को आप फटा-फट answer याद कर लोगे, सब कर लोगे, geography से तो क्या करना पड़ेगा, आपको geography से आपको एक तरह से एक relation build up करना पड़ेगा, कैसा वाला, आख बंद करो और आपके सामने चीजें visualize हो, ऐसा वाला relation, तो ऐसा वाला relation build करना है भया, तो उसके लिए क्या करना होगा हमें, चीजों को imprint करना होगा अपनी memory में, ना कि हमें क्या हो ना रटना होगा, ठीक है, तो यह ध्यान रखो कि पूरी तरह से सदन हमिस्फियर में, अब देखो, यह हो गया पूरा अर्थ, ठीक है, यह हो गया equator, अब आपको यह बताना है कि ऐसे दो continent जो पूरी तरह से सदन हमिस्फियर में, यह दो continent है, एक Australia, एक Antarctica, एफ और Australia, एफ और Antarctica, तो यह दो continent जो पूरा, ठीक है, continent that entirely, पूरा पूछ रहा है न, ऐसे तो जैसे अफरिका भी आफरिका का भी कुछ पार्ट आता है, साउथ अमेरिका का पार्ट भी आता है, लेकिन यह पूछ रहा है कि पूरा continent southern हमिस्फियर में, कौन से आते हैं, तो Australia और Antarctica, fine, अब क्या अगला, name the different layers of atmosphere, layers of atmosphere, पांच लेयर में ने atmosphere the stratosphere, the mesosphere, the thermosphere and the exosphere तो यह पांच लेयर होती यह ठीक है, यह पांच लेयर तो धहानक नब को ब्लू है नहीं अर्थ को ब्लू प्लानेट इसलिए कहते है कि इसका जो पानी है स्पेस से आप देखोगे तो सब कुछ ब्लू नजर आता है ना तो अर्थ इस कॉल्ड ब्लू प्लानेट बिकॉस ओफ एक्सेस ओफ वाटरी सर्फिस ओनेट विच इस अराउंड सेवंटीवन आफ दी अर्थ सर्फिस ठीक है तो पानी जो है तो सेवंटीवन परसंट आफ दी अर्थ सर्फिस तो जो अर्थ सर्फिस है पूरा उसका सेवंटीवन मतलब जो पूरा अर्थ है तो पूरे अर्थ का सेवंटीवन परसंट सर्फिस जो इट इस अंडर वाटर अब जब इतन इस पर पिर उसकाद में नौर्थ अमेरिका हो गया फिर यहां पे अफरीका भी ज़से इदर देखो गया तो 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 यहां तो सरफ दो ही कॉंटिनेंट है Southern Hemisphere में लेकिन वल्ड का Major Land Part जो है तो वह कहां पर Northern Hemisphere में और इसी कारण से Northern Hemisphere को क्या कहा जाता है तो नदर हमिस्फेर को हम कहते हैं नदर हमिस्फेर कॉल दी लैंड हमिस्फेर इसे लैंड हमिस्फेर कहा जाता है The major part of the land mass lies in the नदर हमिस्फेर Hence it is called the land हमिस्फेर What's next? Why is the biosphere important for living organisms? Living organisms के लिए biosphere important क्यों है? क्योंकि life ही तो biosphere में possible है बाकि दूसरे किसी एक अलग स्फेर में आप नहीं रह सकते हो न तो the biosphere is the important for living organisms because it contains all elements required for life अगर आपको जीना है तो जीने के लिए जितने भी elements चाहिए रहेंगे वो सारे elements कहां पे होंगे जीने के लिए सारे elements जो ज़रूरी देते हैं वो आपको biosphere में मिलेंगे तो जैसे like air, water and land ठीक है which are essential for life यह air, water, land जो जीने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं वो कहां मिलेंगे आपको वो आपको biosphere में ही मिलने वाले हैं अगला question कहा है हमारा तो अगला question अब आता है take the correct answers take the correct answers को देखिए पहला question है पहला question थी mountain range that separates Europe from Asia ठीक है, Europe और Asia को जो अलग करती है mountain range वो कौन सी mountain range है, Himalayas तो यह Himalayas तो पूरा का पूरा Asia में, इंडिया में है ठीक है, इंडिया नेपाल, याली बॉर्डर्स पे और Andies तो Andies तो कहा देखा था आमने Rockies, Andies में आपको आता है, South America में अब बचा क्या है, तो जो बचा है वो सही आंसर होगा Eural, ठीक है, Eural Mountain ने रशिया और Europe की बॉर्डर पे है, तो जो एक तरह से Asia और Europe को separate करती है Eural Mountain, ठीक है What's the next, तो the continent of North America is linked to South America, North America का जो continent है, और जो South America का continent है, ठीक है, जैसे अगर आप देखते हो, वर्ल्ड में अप पे, तो वर्ल्ड में आप, स्वारी, ग्लोब पे अगर आप देखते हो, ठीक, तो आप ग्लोब पे क्या हो रहा है, कि यहाँ पे कहीं न कहीं यह North America है, ठीक है, और एक पतला सा यहाँ पे कुछ है, जो क्या करता है जो South America को connect करे हुए, अब यह जो part है, इसने connect करा है North America और South America को, कुशिन क्या पूछ रहा है कुशिन पूछ रहा है, तो आपको कैनल तो पता है नहर होती है, तो वो तो अलग करती है ठीक है, स्ट्रेट क्या करता है, तो स्ट्रेट भी आपको पता है, जैसे इंडिया और स्री लंका है, तो इंडिया और स्री लंका को, जो अलग किये हुए पानी है, या फिर जो कह सकते हैं, बेओ बेंगॉल को और इंडियन ओशिन को जो जोड रहा है तो अलग अलग साथ अमेरिका और साथ अमेरिका को अगला कुश्यन दी मेजर कंस्टिट्वेंट ओफ एट्मोस्फियर बाइप परसेंट हाजी अब एक खुबवक आपको देता हूं में परसेंट आप बताएंगे बाकि आपको यहां पर जो आंसर वह मता तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन औ मतलब नाइटोजन का कमपोजिशन एट्मोस्फेर में सबसे ज़्यादा होता है अगला क्या है अगला कुश्यन देखो दि डोमेन ऑफ अर्थ कंसिस्टिंग आफ सॉलिड रोग्स ठीक है जहां पर सॉलिड रोग्स पाई जाती वहां डॉमिन को क्या कहा जाता है एट्मोस में ही तो जमीन होती है आप खड़े कहां होते हो लिफास्फियर पे ठीक है अब विच इस दी लार्जेस्ट कंटिनेंट अब आप बोलोगे सर ये कोशन पूछ के तो आपने क्या कर दी हमें अंडर एस्टिमेट कर दे तो बता दो आंसर ठीक है अब सोचो क्या होता है एफरी है इच दी राइट अंसर अगला कान फिल इनदी ब्लैंक बताना है अब को हुआ प्रलि टीपस्ट पॉइंट ऑन अर्थ इस डेश इन दी सफिक ओशियन पैसिफिक ओशियन में अर्थ का डिपेस्ट पॉइंट है उसका नाम बता दो आप दो बस सिंपल सी चीजे है जैस मै बोट्डेंगे कि अगला इंडिया के बाद मैं इसका नाम रखा इंडिया के बाद में रखा इंडियन ओशेंग विल्किंग शैन्यगें जब मैं आंस्ट पूछ तो आपको मन में आंसर रीकॉल करना रहेगा मेरे पहले बताने से पहले अगर आप रिकॉल कर ले तो आप जीत गये अब क्या है दिडेश इस अनेरो एक चल्दी से बता हो लाइफ कहां पर सपोर्ट होती है तो दी अधिडेश प्रसाइब अग्या कांटिनेंट्स उफ यूरोप एंड इसीया टोगेधर आर नोन अस तो वहां के लोग क्या कहते युरेशिया Eurasia ठीक है Eurasia के नाम से जाना जाता है Europe और Asia दोनों क्योंकि देखो दूसरे continent Africa अलग है North America अलग है South America अलग है Australia अलग है लेकिन कहीं न के Europe और Asia जुड़ा हुआ है जमीन से तो उसे जुड़ा हुआ पार्ट है उसे Eurasia कहा जाता है ठीक है अब the highest mountain peak on earth is dash highest mountain peak on the earth earth के उपर जो highest mountain peak है वो कौन सा है तो ये highest mountain peak है और ये कहाँ पे है ये है नेपाल इंडिया बॉर्डर पे Mount Everest ठीक है Mount Everest clear है So this was all about अब इसी के साथ हमारा chapter क्या होता है पूरा complete होता है मैंने सारे question answers आपको बता दिये ठीक है हाँ complete हो गया तो यहाँ पे हमारा जो chapter है Class 6th Geography का Major Domains of the Earth ये chapter पूरी तरह से complete हुआ किसी प्रकार के कोई doubt नहीं होना चाहिए अगर है तो comment section में आप पूछ सकते है तो यहाँ पूरा chapter theory पार्ट पे भी question answers वाले पार्ट पे भी complete होता है आपने ये chapter आपका magnet brains पे complete किया है और इसी तरह से अगर आपको पढ़ते रहना है ठीक है content और समझना अची तरह से बहतर तरह से तो आप क्या कर सकते है magnet brains पे class आपको जो भी subject पढ़ना है साइंस पढ़ना है math पढ़ना सारा सब कुछ आप magnet brains पे पढ़ सकते है क्यों क्योंकि यहाँ पे सारे वीडियो लेक्चर्स जो है वो free of cost available है जिने आप बहुत आसानी से क्या कर सकते हो घर बैटा है कहीं पे भी अपना syllabus complete कर सकते हो देख सकते हो fine next video lecture से एक नया chapter स्टार्ट करने वाले है till then stay connected keep learning thank you thank you very much